Good morning, good morning, सुप्रभात प्यारे प्यारे बच्चों। आ गए भाई आरजी प्रजापति आ गए बच्चा। तो बच्चों आज का चैप्टर है Structural Organisation in Animals, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। NEET 2021 में बड़ा तीन क्वेश्चन आए थे और दो क्वेश्चन तो आना ही आना होता है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग प्यारे प्यारे बच्चों, जल्दी जल्दी आइए। नाजिया, माविया, विजय प्रजापति, रोहित, सैयद, रश्मि, अनुज, सचिन, कौशिक, रंजना, अमरजीत, दीपिका, दीपू, रवि, समीर, श्रेया, पूजा, बर्ड, निधि, सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग बच्चों। Afroz, Ajay ji, yes good morning. Rajul, Simran good morning, Lucky भाई गुड मॉर्निंग। तो बच्चों आज का चैप्टर है Structural Organisation in Animals। Page number है बेटा एक सौ एक, सौ से लेके एक सौ इक्कीस। क्या बात है, सौ, सोचो एक, एक सौ इक्कीस पेज हम लोग निपटा देंगे आज NCERT 11th की। टोटल पेज है बाईस, क्वेश्चन पूछे गए ट्वेंटी नाइन, यानी एक एवरेज बनता है एक क्वेश्चन पर पेज। तो भाई याद रखना एक सौ बाईस पेज तक आज ख़त्म। जरा देखते हैं कहाँ से क्वेश्चन आया था। तो देखिए एक सौ एक, एक सौ दो इम्पॉर्टेंट पेज है। NEET 2021 में बेटा इक्कीस में आया था दो क्वेश्चन, पेज नंबर एक सौ तीन, एक सौ बारह, एक सौ चौदह से। एक सौ तेरह, एक सौ उन्नीस इम्पॉर्टेंट है। फिर आया बेटा आपका इक्कीस में, यहाँ से देखिए क्वेश्चन आ गया। तो इसका कहने का मतलब हो गया आपका तीन दो तीन तीन छः, छः पेज ऐसे हैं कि जिसको ना पढ़ोगे तो काम चल जाएगा आपका, ठीक है। अब इस चैप्टर में बच्चों को कन्फ्यूजन होती है कि इवोल्यूशन और जेनेटिक्स का पीडीएफ नहीं मिला है सर। इवोल्यूशन वाला क्यों नहीं मिला भाई? भेजा तो बेटा सब गया है पीडीएफ, कल पीडीएफ भेज दिया था, पीडीएफ सारे भेज दिए गए हैं बेटा। जो नहीं मिला होगा कमेंट बॉक्स में डाल देना, देखते हैं प्रोवाइड करा देंगे।
जो वीडियो का पासवर्ड सर वो ओपन हो गया।
हाँ हाँ। और बेटा जो एनाटॉमी का पहला लेक्चर प्राइवेट हो चुका था वो ओपन हो चुका है, अगर आपको देखना है तो देख सकते हैं, क्योंकि अभी तक आपने देखा नहीं है, देखा होता तो व्यू बढ़ जाते हैं उसके। चलिए भाई, अगर हम देखा जाए तो बेटा यहाँ तक ये सब बातें कट करो, ये पूरा पूरा काट दो, कोई फ़ायदा नहीं। खाली यहाँ पे लास्ट लाइन पढ़ना होगा।
ये वाली line, a group of similar cells along with intercellular substances perform a specific function, such an organization is called tissue. Similar cell का ग्रुप होगा, लेकिन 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 सेल के ग्रुप को ही टिश्यू बोल दें, ये बात गलत थी। मैंने ऑलरेडी आपको बताया था कि जब तक सेल के बीच में टिश्यू फ्लूइड या इंटरसेलुलर फ्लूइड या इंटरसेलुलर सब्सटेंस ना पाया जाएगा तब तक टिश्यू वर्ड नहीं आएगा। ये मैंने जब आपको पोरीफेरा वाला बताया था तो बताया था। तो कहने का मतलब सिमिलर काइंड ऑफ सेल्स होंगे, लेकिन इनका ग्रुप टिश्यू नहीं कहलाएगा, नो टिश्यू, ये टिश्यू नहीं है। सेल का क्या है, सेल का एग्रीगेट है, जमावड़ा है। लेकिन बेटा अगर यही सेल एग्रीगेट के चारों तरफ क्या लग जाए, फ्लूइड लग जाए, इंटरसेलुलर सब्सटेंस लग जाए कुछ इस प्रकार से, तो आपस में सारे सेल कैसे हो गए, कनेक्टेड हो गए। कनेक्टेड कैसे हो गए, फीलिंग मैं आपको दे सकता हूँ उसकी। सपोज that यहाँ से आपको कोई ब्लड का पार्टिकल, जैसे मान लीजिए ग्लूकोज हो गया या मिनरल्स हो गया, सारे सेल को देना है तो बस यहाँ पे आप गिरा दीजिए, इस फ्लूइड में घुल जाएगा, इस सेल को भी मिल जाएगा और इस सेल को भी मिल जाएगा। यानी टिश्यू कैसे एक यूनिट की तरह काम करने लगेंगे। ठीक है, ठीक है, अफरोज मिल जाएगा, आज भेज देंगे। एनाटॉमी का लेक्चर ऑन हो गया बेटा, देख सकते हो। ठीक है, लिंक भेज दीजिए पवन जी इन लोगों को। क्लियर हो गया होगा टिश्यू की बात। अब बेटा अगर बात करते हैं, you may be surprise to know that all complex animal consist of only four basic type of tissue. कोई भी एनिमल हो बेटा, बेसिक रूप से कितने प्रकार के टिश्यू होते हैं, चार प्रकार के। These tissue are organized in specific proportion and pattern to form an organ like stomach, lung, heart and kidney. अब इनका एक बेटा पैटर्न होगा अरेंजमेंट का, जैसे मान लीजिए एपिथेलियल टिश्यू है तो या तो आउटर कवरिंग बनाएगी या किसी इंटरनल ऑर्गन की जो हॉलो कैविटी है उसकी कवरिंग बनाएगी। ठीक है, ऐसा टाइप का। When two or more organ perform a common function by their physical or chemical interaction, they together form organ system, जैसे कि digestive system, respiratory system etcetera. तो सेल्स मिलके टिश्यू, टिश्यू मिलके ऑर्गन और ऑर्गन मिलके organ system split up the work in a way that exhibit division of labour. तो कहा गया ऐसा क्यों नहीं हो गया कि सारे सेल अपना काम किए होते हैं, ट्रिलियंस ऑफ सेल्स थे। तो कहा गया सर अगर ऐसा किया जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। क्या दिक्कत होगी? सब सेल अपने मन मर्जी से काम करेंगे। तो याद करिए कोई भी सिस्टम अगर वर्क करता है तो उसमें डिपार्टमेंट बटे रहते हैं। कंप्यूटर का काम कंप्यूटर वाले देखते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का काम इलेक्ट्रिसिटी वाले देखते हैं, टीचिंग का काम टीचर देखता है, मैनेजमेंट का काम मैनेजमेंट वाले देखते हैं, सबका काम बटा हुआ रहता है। तो सिस्टम ऑर्गेनाइज वे में चलता है, जैसे हमारे बॉडी का सिस्टम चलता है। And contribute to the survival of the body as a whole, ठीक है। और सारे सिस्टम की इंपॉर्टेंस है, एक गड़बड़ाया तो जयराम जी की होने वाला है। क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं था, अब यहाँ से आता है। एनिमल टिश्यू, कौन सा टिश्यू भैया? Animal tissue. The structure of the cell vary according to their function. बड़ा अच्छा लाइन है, बहुत ही अच्छी लाइन है भाई, vary according to their function. तो याद रखिए कोई भी चीज़ अलग होता है अपने कार्य के अकॉर्डिंग। हम लोग भी अपने जीवन में अपने कार्य के अकॉर्डिंग अलग ही होते हैं। तो सेल अगर अपने आप को बदला है, क्योंकि शुरू में जब सेल बनते हैं तो सब एक जैसे होते हैं, लेकिन बाद में सब अलग अलग हो जाते हैं जैसा उसको काम करना है। जैसे मान लो आपको आरबीसी, आरबीसी को क्या लेके जाना है, ऑक्सीजन कैरी करना है। तो आरबीसी क्या करेगा, अपने अंदर से न्यूक्लियस निकाल देगा, जिससे सरफेस एरिया बढ़ जाएगा, हीमोग्लोबिन जुड़ जाएगा और क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करेगा। ये एक प्रकार का क्या है, बदलाव है। न्यूरल टिश्यू को क्या करना है, एक जगह से दूसरे जगह तक क्या करना है, सिस्टम सिग्नल को ट्रांसमिट करना है। तो न्यूरल टिश्यू क्या हो जाएगा, लेंथ में बढ़ जाएगा, तारनुमा जैसे वायर होता है। तो ये क्या है, फंक्शन के according. Therefore tissue are different and are broadly classified into four type. इसलिए टिश्यू अलग-अलग प्रकार के होते हैं। ब्रॉडली यानी बड़े त-, पैमाने पे या बड़े तौर पे टिश्यू को चार ग्रुप में बांटा गया है। पहला है epithelial, connective, muscular and neural. एक क्वेश्चन आया पहला कि कितने रूप में बांटा गया है ब्रॉडली टिश्यू को, तो चार। पहला क्या है बच्चा, एपिथेलियल, दूसरा है कनेक्टिव, तीसरा है मस्कुलर, चौथा है न्यूरल। हिंदी मीडियम की बैच नहीं है क्या सर जी? <clears throat> हाँ भाई रिवीजन हो रहा है। हेलो नेहा। तो एनिमल टिश्यू का ये बात आता है, तो अब हम लोग एक एक करके पढ़ते हैं। तो सबसे पहले आता है बेटा आपका epithelial tissue. We commonly refer to an epithelial tissue as an epithelium. This tissue has a free surface. इस टिश्यू के बेटा फ्री सरफेस होते हैं, ठीक है।
अब अगर हम बात करते हैं, इपी मतलब होता है अपान और थीलिया मतलब होता है ग्रो, यानी किसी चीज के ऊपर ग्रो करेंगे, यही तो हुआ। <clears throat> इपी मतलब अपान, थीलिया मतलब टू ग्रो, यानी ये किसी चीज के ऊपर ग्रो करेंगे। ठीक है भाई, बारिश हो रही तो अच्छी पढ़ाई करिए आप लोग। This tissue has a free surface which faces either a body fluid और the outside environment and thus provide a covering और lining for some part of the body. जैसे मेरी स्किन में जो एपिथेलियल टिश्यू है ये आउटसाइड इन्वायरमेंट को क्या कर रही है, फेस कर रही है, और जो अंदर बॉडी की कैविटी वाली जो एपिथेलियल टिश्यू है वो बॉडी फ्लूइड को क्या कर रही है, फेस कर रही है। तो या तो बेटा ये बॉडी फ्लूइड को फेस करते हैं या तो आउटसाइड इन्वायरमेंट को फेस करते हैं, यानी किसका काम करते हैं बेटा, कवरिंग का। और a lining of for some part of the body. The cells are compactly packed, ये लाइन अच्छी है, इसके सेल्स कॉम्पैक्टली पैक्ड होते हैं विद लिटिल इंटरसेलुलर मैट्रिक्स, और जो इंटरसेलुलर मैट्रिक्स होता है बहुत कम होता है इसमें। There are two types of epithelial tissue, एक होता है बेटा सिंपल एपिथेलियम और एक होता है कंपाउंड। तो ये लाइन आपको बेटा याद होना चाहिए, with little intercellular matrix, compactly packed with little intercellular matrix, यानी बहुत डेंस पैकिंग होगी। There are two types of epithelial tissue, simple epithelium and compound epithelium. Simple epithelium is composed of a single layer of cells and function as a lining for body cavity, duct and tubes. तो बॉडी कैविटी की लाइनिंग, डक्ट और ट्यूब्स की लाइनिंग बनाएंगे। The compound epithelium consist of two और मोर सेल लेयर। भैया अगर एक से ज़्यादा सेल लेयर हो जाएगी इसका मतलब प्रोटेक्शन। जैसे मान लो मुझे किसी चीज़ को प्रोटेक्ट करके छुपा के रखना है तो आप कहोगे एक कपड़ा, दो कपड़ा, तीन कपड़ा, चार कपड़ा, मतलब मल्टीपल लेयर लगाओगे ताकि वो प्रोटेक्टेड रहे। ठीक उसी प्रकार से अगर किसी चीज़ को प्रोटेक्ट करना होगा तो उसमें क्या होगा, एक, दो या दो से ज़्यादा लेयर लगानी पड़ेगी। Function as it does in our skin. तो हमारी स्किन में कौन सी एपिथेलियम पाई जाएगी, कंपाउंड। बाकी जो डक्ट हो गया, ट्यूब हो गया, अंदर का जो कैविटी हो गई उसका कौन सा एपिथेलियम होगा बेटा आपका, simple epithelium. On the basis of structural modification, अब इसमें बेटा कुछ बदलाव होते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं सिंपल एपिथेलियम। तीन प्रकार के होते हैं, एक स्क्वैमस, क्यूबाइडल, कॉलमनार। नाम देख के ही पता चलता है बेटा, स्क्वैमस मतलब चपटे चपटे होंगे, टाइल लाइक होंगे, जैसे टाइल्स लगती है। क्यूबाइडल बेटा क्यूब लाइक होते हैं और कॉलमनार आपके कॉलम नुमा होते हैं। पहली बात तो ये आया। दूसरी बात बेटा आपको याद होने के साथ साथ ये भी याद होना चाहिए फिगर।
जैसे देखिए ये पहला फिगर बना है, ये बना है बेटा आपका स्क्वैमस एपिथेलियम का। तो देखिए जैसे लगता है कोई फर्श में टाइल लगा कुछ वैसा दिख रहा है। साथ ही साथ जरा अगर इसको हम अच्छे से देखें तो देखो इसकी बाउंड्री जैसे कहीं मोटी कहीं पतली है, तो बाउंड्री कैसी होती है, इर्रेगुलर होती है। ये भी क्वेश्चन बनता है। स्क्वैमस एपिथेलियम का फिगर ये है, इसकी बाउंड्री देख के ही लग रही है इर्रेगुलर इन बाउंड्री है। तो बेटा एक क्वेश्चन आपके फिगर से ही निकल आएगा, इर्रेगुलर बाउंड्री, राइट। चलिए नेक्स्ट, यहाँ पे क्यूब लाइक सेल्स है तो इसके क्यूबॉइडल एपिथेलियम होगा। और देखो टॉल पिलर लाइक सेल होते हैं इसलिए इसको बोलते हैं कॉलमनार एपिथेलियम। एक खास बात कॉलमनार एपिथेलियम की होती है बेटा, इसमें कहा जाता है जो इसके न्यूक्लियस होते हैं वो बेस पे होते हैं। हालांकि इसमें सही से बनाया नहीं गया, लेकिन इसका एक वर्ड आता है nuclei at base, nuclei at base. तो फिगर से ही चीजें याद हो गई आपको। और बेटा अगर कॉलमनार एपिथेलियम में सीलिया पाया जाए तो इसका नाम क्या रख दोगे आप, सीलिएटेड एपिथेलियम। किसी चीज को एक दूसरे जगह से ट्रांसपोर्ट करने में या डायरेक्शन में मूव करने में काम आएगा, तो सीलिएटेड एपिथेलियम। अब भैया ये जहां पाए जाएंगे उसी के हिसाब से अपने फंक्शन के अकॉर्डिंग काम करेंगे। जैसे स्क्वैमस एपिथेलियम, तो बेटा single thin layer of flattened, चपटे चपटे सेल होंगे विद इरेगुलर बाउंड्री। तो फिगर में ही हम लोगों ने देख लिया था बाउंड्री क्या था, यस माविया कॉलमनार में, तो इरेगुलर बाउंड्री याद रखिएगा। अब बेटा ये वहां पाए जाएंगे, बहुत चपटे हैं, तो इससे चीजों का क्या होगा, ट्रांसपोर्ट हो सकता है, आदान प्रदान हो सकता है, यानी डिफ्यूजन वाला। तो ये वहां पाए जाएंगे जहां पे डिफ्यूजन होता है। तो याद करो आपके लंग्स एल्वोलाई, याद करो आपका ब्लड वेसल या ब्लड कैपिलरी, उनके बीच में चीज़ों का आदान प्रदान होता है, तो वहां पे पाया जाएगा। तो they are found in the walls of blood vessels and air sac of lungs and are involve in function like forming a diffusion boundary. तो बेटा ये तो आसान रहा ना, आसान ही रहा भाई। और ये बेटा पूछा था, बहुत पुराना है, 2011 और 2010 में ये पॉइंट आया था कि भाई वॉल ऑफ ब्लड वेसल्स में क्या पाया जाता है, स्क्वैमस एपिथेलियम। अब बेटा ब्लड वेसल की जो वॉल में स्क्वैमस एपिथेलियम पाया जाता है, इसको आप जब हम लोग आगे चल के ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ेंगे तो वहां पे वो वर्ड दिया जाता है इंडोथीलियम, ठीक है, नाम दे दिया जाता है इंडोथीलियम।
चलिए, the cuboidal epithelium cube like होगा, सिंगल लेयर सब होंगे क्योंकि सिंपल है। This is commonly found in duct of glands and tubular part of nephrons in kidney and its main function are secretion and absorption. अब बेटा बोला गया है कि ये डक्ट ऑफ ग्लैंड में पाए जाएंगे क्योंकि ग्लैंड से कुछ ना कुछ निकलेगी, और ट्यूबुलर पार्ट ऑफ नेफ्रॉन यानी किडनी के जो नेफ्रॉन होते हैं उसके ट्यूबुलर पार्ट में पाया जाएगा। मेन फंक्शन लिखा है बेटा सेक्रीशन एंड एब्जॉर्प्शन, लिखा तो दो फंक्शन है, लेकिन अगर आपको इसमें प्रेफर करना हो तो सेक्रीशन को प्रेफर करिएगा। अगर दोनों दिया जाए <clears throat> और बोथ वगैरह ना हो तो आप सेक्रीशन को प्रेफर कर सकते हैं। अब जरा देखा जाए कि ट्यूबुलर पार्ट ऑफ नेफ्रॉन में जो पीसीटी होता है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होता है, उसमें क्या होता है बेटा कि जो क्यूबाइडल एपिथेलियम होते हैं उसमें छोटे-छोटे ऐसे ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन निकल आते हैं, उसको बहुत छोटे हैं इसलिए माइक्रोविलाई बोलेंगे। तो अगर मैं एक स्ट्रक्चर यहाँ पे बना दूं कि जरा देखो बेटा, अगर मैं एक स्ट्रक्चर यहाँ पे बना दूं कि मान लो जैसे ये स्ट्रक्चर है सिंपल सा क्यूब, और एक स्ट्रक्चर ऐसा क्यूब है, तो मुझे लगता है 1 और 2 में सरफेस एरिया किसका ज़्यादा होगा, 2 का ज़्यादा होगा। तो माइक्रोविलाई के कारण क्या बढ़ जाएगा बेटा, सरफेस एरिया, ठीक है ना, ऐसे जाएगा ये सरफेस एरिया बढ़ गया, जबकि सम अगर <clears throat> स्ट्रेट होता तो खत्म। तो सेम प्लेस में सरफेस एरिया बढ़ गया। और याद करो ये बेटा पाया जाता पीसीटी, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। जब हम लोग ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ेंगे तो वहां पे देखेंगे, या आपने पढ़ा भी होगा कि जो मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन होता था कहाँ पे होता था, पीसीटी में। तो एक प्रकार का फायदा है। तो ऐसे पूरा अगर एपिथेलियम होगा तो याद करो ऐसा जो आप ब्रश करते हो कुछ वैसा अपीयरेंस आता है, इसलिए इसका नाम रखते हैं ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम। क्या रख देते हैं, ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम। और बेटा ये छोटी सी लाइन है लेकिन पूछी गई दो बार, लेटेस्ट में भी आया है neet 2020 और ये आया है neet 2014। The columnar epithelium is composed of single layer of tall and slender cell, their nuclei located at base. अब इनके भी फ्री सरफेस में माइक्रोविलाई पाए जा सकते हैं। They are found in the lining of stomach and intestine and helps in secretion and absorption. भाई स्टमक और इंटेस्टाइन की लाइनिंग में पाए जाएंगे, वहां पे सेक्रेशन और एब्जॉर्प्शन दोनों में हेल्पफुल होंगे। अब एक क्वेश्चन पूछा जाए कि सर अगर इनमें से आपको एक को प्रेफर करना हो तो आप एब्जॉर्प्शन प्रेफर कर सकते हो।
Hello Srija. If the columnar or cuboidal cells bear cilia on their free surface, they are called ciliated epithelium. अब ध्यान देने वाली बात है <clears throat> कि चाहे कॉलमनार हो चाहे क्यूबाइडल एपिथेलियम हो, अगर उसके फ्री सरफेस पे क्या पाया जाए बेटा, सीलिया पाया जाए, तो इसको हम लोग बोलते हैं सिलिएटेड एपिथेलियम। तो अपने दिमाग में एक भ्रांति मत रखिएगा आप कि ओनली कॉलमनार में ही सीलिया होगा, क्यूबाइडल हो चाहे कॉलमनार दोनों में हो सकता है। तो भाई सीलिया होगा तो सीलिया का काम क्या होता है, किसी भी पार्टिकल को किसी स्पेसिफिक डायरेक्शन में क्या करना, पुश करना, मूव करना। They are mainly present in the inner surface of hollow organ like bronchioles and fallopian tube. Bronchioles में बेटा जो म्यूकस होगा उसको पुश करेगा और फैलोपियन ट्यूब में एग को, ठीक है। और ये क्वेश्चन आया था बेटा NEET 2019 और 2011 में। तो ये जो बेटा पैरा छोटा सा है देखो, 11 में आया है, 19 में आया है, 10 में आया है, 20 में आया है, तो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Some of the columnar or cuboidal cells get specialized for secretion and called glandular epithelium. तो अभी एक मॉडिफिकेशन हमने पढ़ा आपका क्यूबाइडल और कॉलमनार का सीलिया रूप जो आया था फैलोपियन ट्यूब और आपका ब्रोंकियोल्स में। अब बेटा एक और मॉडिफिकेशन है कि वो स्पेशलाइज हो जाते हैं और उसका फंक्शन होता है सेक्रीशन का, ग्लैंडुलर जैसा, कोई ग्लैंड जैसा काम करने लगते हैं। और एक glandular epithelium they are mainly of two types. एक बेटा अगर एक सेल बदल जाए उसकी तो क्या बोलेंगे, यूनिसेलुलर ग्लैंड। और जैसे देखो एक सेल और उसमें अंतर समझो, जैसे मान लीजिए ये मैंने पूरा एपिथेलियम बना दिया, इसमें से ए सेल मान लो स्पेशलाइज हो गई तो क्या बोलोगे, यू, एक सेल खाली, तो क्या बोलोगे, यूनिसेलुलर ग्लैंड। लेकिन अगर इसमें से ही ये सेल, कई सेल मिलके ऐसे एक डिप्रेशन नुमा स्ट्रक्चर बना दें, तो कई सेल ऐसा डिप्रेशन बना रही होंगी, तो कैसा हो जाएगा, मल्टी सेलुलर ग्लैंड, ठीक है। तो जरा देखो इसमें क्या है, यूनिसेलुलर ग्लैंड में एक ही पूरा ऐसा सेल चल रहा है, एक सेल मॉडिफाइड हो गई, फंक्शन करने लगी सेक्रेशन का। और यहाँ पे देखो एपिथेलियम अंदर की तरफ धस गया, और धसा तो भाई एपिथेलियम में कई सारे सेल धसे होंगे, और ये पूरा स्ट्रक्चर ग्लैंड की तरह बिहेव करेगा। ये हो गया मल्टी सेलुलर ग्लैंड। क्लियर हुआ बच्चा? बोलो बोलो, लाइक नहीं करते हो, लाइक नहीं करते हो। अब देखो हम पढ़ा रहे हैं तो बार बार बोलते भी नहीं है, तो क्या सोचते हैं कुछ पढ़ा दे तुम्हें कुछ ज्ञान मिलता रहे। They are mainly of two types, unicellular, बेटा ये आया हुआ है देखो NEET 2020 में। और गॉबलेट सेल आप लोग जो पढ़ोगे हम लोग, वो हम लोग पढ़ेंगे डाइजेशन में बहुत अच्छे से, ठीक है। तो जो ग्लैंड होते हैं एक्सोक्राइन, इंडोक्राइन, ये सब हम लोग जब वहाँ पे पढ़ते हैं आपका केमिकल कोऑर्डिनेशन, तो वहाँ पे अच्छे से उसको हम लोग पढ़ लेंगे, राइट, ठीक है।
तो भाई ये आया 2020 में, इंपॉर्टेंट है। और कैसे बना, कई बच्चे मुझसे पूछते हैं सर ये कैसे समझ में नहीं आता है कि ये मल्टी सेलर क्यों कहला गया। तो वही एपिथेलियम अंदर की तरफ धंस जाती है, तो जिससे कई सारे सेल मिलके एक ग्लैंड बनाते हैं। एग्जाम्पल है इसका बेटा salivary gland. On the basis of mode of pouring their secretion, ये कैसे मतलब किस चीज में अपने सेक्रेशन को उड़ेल रहे हैं या गिरा रहे हैं, उसको बोलते हैं बेटा gland are divided into two categories, exocrine and endocrine. तो बेटा एक्सोक्राइन में जैसे मान लो एक ग्लैंड है, तो एक ट्यूब में या एक डक्ट में अपने सेक्रेशन को पोर करेंगे। मान लीजिए ग्लैंड है तो अपने सेक्रेशन को एक डक्ट में भेजेगा, तो क्या कहलाएगा, एक्सोक्राइन। और इंडोक्राइन ग्लैंड कहता है ये सब क्यों हम मेहनत करें, क्योंकि देखो ट्यूब अलग से एक सिस्टम बनाना पड़ेगा, तो इसकी एक लिमिटेशन है एक्सोक्राइन ग्लैंड की। क्यों? क्योंकि भाई ये ट्यूब जहाँ तक जाएगा वहाँ तक इसका सेक्रेशन पहुंचेगा। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड की लिमिटेशन होती है, ये लोकलाइज्ड होते हैं। जैसे मान लीजिए सलाइवरी ग्लैंड, तो ये क्या करेंगे, ट्यूब के जरिए जहाँ भी प्रेजेंट हैं, ट्यूब के जरिए माउथ यानी बक्कल कैविटी में सलाइवा छोड़ेंगे, ठीक है। अच्छा, सीबेसियस ग्लैंड या स्वेट ग्लैंड, सोचो स्वेट ग्लैंड हमारे बॉडी के बहुत जगह, पूरे हर जगह पाई जा रही है। क्यों? क्योंकि जहाँ जहाँ से स्वेट निकलेगा वहाँ वहाँ पाया जाएगा स्वेट ग्लैंड। मतलब इसको ट्यूब है तो इसके लिए हर जगह जाना पड़ता है। लेकिन आपको पता है इंडोक्राइन ग्लैंड, जैसे मान लो हाइपोथैलेमस, सबका पप्पा कहाँ रह रहा है, ब्रेन में, और पूरे बॉडी को रेगुलेट कर रहा है, यानी उसका फंक्शन क्या है, वास्ट है, वाइड है। तो इंडोक्राइन ग्लैंड का फंक्शन क्यों वाइड हो गया? तो इंडोक्राइन ग्लैंड थोड़ा सा चालाक निकला, इसने कहा कि देखो ये सब ट्यूब वूब का टिटिम्मा ना पालो, ऐसा करो हमारे बॉडी में ऑलरेडी नदी बह रही है, जिसका नदी का नाम क्या था, ब्लड वेस्कुलर सिस्टम, वहीं में डाल दो, वो जहाँ चाहोगे वहाँ पहुँचा दोगे। तो ये बेटा डक्टलेस होंगी, इनको डक्ट को जरूरत ही नहीं है, और अपने सेक्रेशन को डायरेक्टली पोर कर देते हैं ब्लड सर्कुलेशन में। सिंपल सी बात। पोरिंग मतलब होता है बेटा उड़ेलना या गिराना। जैसे तुम्हारे बगल में नदी बह रही है, तुम नदी में कोई सामान ऐसे गिरा रहे हो, that is called pouring. I think समझ गए होगे। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड के बेटा एग्जांपल हैं secrete mucus, saliva, ear wax, oil, milk, digestive enzyme and other cell product. यानी कि म्यूकस सेक्रेटिंग ग्लैंड, डाइजेशन वाली जो भी ग्लैंड हैं जो पढ़ोगे एंजाइमेटिक म्यूकस वाली, वो सब कैसी होती है बेटा आपकी एक्सोक्राइन। सलाइवा, सलाइवरी ग्लैंड में आपका आएगा पैरोटिड, सबमैक्सिलरी, सबमैंडिबुलर, सबलिंगुअल, ये बेटा आपका होता है एक्सोक्राइन। ईयर वैक्स का नाम जो लिखे थे बेटा, उस ग्लैंड का नाम होता है सेरुमिनस ग्लैंड। ये आपको शायद ना हो तो ये अच्छा हो तो लिख लो, सेरुमिनस ग्लैंड, बाकी आपको याद होता है।
ऑयल ग्लैंड बेटा होता है आपका sebaceous gland. Milk forming gland आपका याद करिए, जब हम लोग पढ़ेंगे, पढ़ भी चुके हैं, ह्यूमन रिप्रोडक्शन में पढ़े थे, याद करो वहाँ पे मैमरी एल्वलाई, फिर उसके बाद tubule, mammary duct, ampulla and lactiferous duct, याद आ रहा है? ठीक है, हाँ, लैक्राइमल बेटा ओ, आई में होगा। These product are released through ducts और tubes. In contrast endocrine gland do not have duct, their product called hormones. और बेटा इंडोक्राइन ग्लैंड के हार्मोन होते हैं product and secreted directly into the fluid bathing the gland. उसी फ्लूइड में बेटा वो सेक्रेट कर देते हैं जिसमें वो डूबे हुए होते हैं या नहाए हुए होते हैं। क्लियर भाई? Compound epithelium is made of more than one layer, multi-layered of cells and thus has a limited role in secretion and absorption. तो भाई इसका तो भाई कई लेयर है, तो सेक्रीशन और एब्जॉर्प्शन वाला काम नहीं होगा। क्या काम होगा? Protection. Their main function is to provide protection against chemical and mechanical stresses. कोई केमिकल आए, कोई मैकेनिकल प्रेशर आए, जैसे मान लो स्किन ये खींच रहे हो, फटती नहीं है, लेकिन अंदर की अगर अपने बॉडी के अंदर की स्किन थोड़ा खींचो तो फट जाएगी। They cover the dry surface of the skin, the moist surface of buccal cavity, यहाँ पे भी है, क्योंकि खाना जब खाते हो तो ऐसा थोड़ी ना कि खाना इतना कड़ा है यार मुंह फट गया, मजबूत है। Pharynx, inner lining of duct of salivary gland and pancreatic duct. Salivary gland और पैंक्रियाटिक डक्ट के इनर लाइनिंग में भी पाया जाता है। ये थोड़ा सा एडिशनल है, इसलिए आपको ये याद होना चाहिए, बाकी तो आपको याद होगा। जहां पे भी फ्रिक्शन की फीलिंग आए, रगड़ घिस की फीलिंग आए, वहां पे फटने के चांस ज्यादा होंगे, तो वहां पे भाई साहब यही पाए जाएंगे। इनर लाइनिंग ऑफ वेजाइना में भी पाए जाएंगे। <clears throat> तो कहने का मतलब बेटा ये आपका, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। पहले तो पढ़ाया भी जाता था कि भाई आपका जो स्किन में डर्म, एपिडर्मिस की लेयर पढ़ाई जाती थी, स्ट्रेटम कॉर्नियम आउटर मोस्ट होती थी, जो क्या होती थी, डेड लेयर होती थी। देखो बेटा स्किन डेड नहीं है, ये बात याद रखना, स्किन की आउटर मोस्ट लेयर डेड है, ठीक है। और इसी डेड लेयर पे हम लोग मरते हैं, <laughs> यानी सब मोह माया है और कुछ नहीं है। All cells in epithelium are held together with little intercellular material. तो भाई एपिथेलियम में जो इंटरसेलुलर मटेरियल होता है वो क्या होता है, बहुत कम होता है। In nearly all animals tissue specialised junction provide both structural and functional links between its individual cells. Three type of cell junction are found in the epithelium and other tissue. बेटा ये जब आपको हमने पढ़ाया होगा कभी भी तो ये बताया होगा, देखो यहाँ से लेके यहाँ तक हमने अंडरलाइन किया हुआ है ए आई पी एम टी 2012 2019। तो हमने कहा कि ये मजबूत है, यानी ये आने वाले संभावना है, और मुझे बड़ा अच्छा भी लगा कि 2021 में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया गया है। हालांकि मैं आपको मेंशन दे दूंगा, मैंने जानबूझ के नहीं लिखा क्योंकि मैं सोच रहा था लिखूंगा उस समय तो ज़्यादा मजा आएगा कि 2021 में देखो आया है। क्या आया था, मैचिंग टाइप का आया था, tight junction, adhere junction, gap junction, किसके क्या फंक्शन है। तो भैया अगर किसी चीज को टाइट बांधोगे तो उससे कोई चीज लीक नहीं करेगी। तो बताइए ये जो जंक्शनल कॉम्प्लेक्स होते हैं, एक टिश्यू एक सेल के बीच के और दूसरे सेल के बीच में जो कॉम्प्लेक्स होते हैं उसमें क्या होगा बेटा, एक तो पाया जाएगा आपका tight junction, help to stop substances from leaking across a tissue, simple सा डेफिनेशन आएगा। हाँ, तो टाइट बांध दो, लीक नहीं होगा। अडहियर, अडहियर वर्ड बेटा होता है दो चीजों को जोड़ने का काम, तो जोड़ेगा और क्या, perform a cementing to keep neighbouring cells together. Cement का काम होता है जोड़ना, तो सीमेंटिंग होगा जिससे दो नाइबरिंग सेल, पड़ोस के सेल आपस में एक साथ रहेंगे। और गैप देना नहीं कहता यार थोड़ा गैप दो, जाने का रास्ता दो, तो रास्ता देगा भाई gap junction. Gap junction facilitate the cells to communicate with each other by connecting the cytoplasm of adjoining cell, जिससे रैपिड ट्रांसफर हो जाएगा ion, small molecule and sometime big molecule. तो बेटा क्या हुआ कि यानी ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहा आपका, कहाँ कहाँ आया, 2015, 2019, फिर आ गया आपका 2021। यस अश्वनी, तो ये याद रहेगा ना, आसान है, क्या है भाई, टाइट बांध दो यार, लीक ना करे, जोड़ दो तनी दोनों को, अडहियर कर दो, गैप दे दो, रास्ता दे दो, जाने दो। तो सिंपल सा है यार, नाम ही रखा गया था कि इनके काम के अकॉर्डिंग नाम रखा गया है, ठीक है ना। तो क्या माने, एपिथेलियल टिश्यू खत्म, याद हो गया आपको। तो कुछ नहीं, आप क्या करना है, आप सिर्फ उन्हीं पॉइंट को पढ़ना है जो इंपॉर्टेंट है। फंक्शन पढ़िए, एक तरफ बनाइए सीधे आपका सिंपल एपिथेलियम टाइप, थोड़े से उसके बारे में यूनिक पॉइंट और उसका फंक्शन खत्म।
अब आता है बेटा कनेक्टिव टिश्यू। मुझे बहुत खुशी है कि बच्चे काफ़ी अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हैं। रात भर क्लास चलने के बाद भी बच्चे हैं, बहुत अंदर से खुशी होती है कि चलो यार बस लगे रहिए, नैया पार होगी। Connective tissues are most abundant, ये बड़ा पहला लाइन ही इसका क्वेश्चन है। तो most abundant and widely distributed in the body of complex animal में कौन होगा? Connective tissue. बेटा इसका नाम ही बताता है कि कनेक्शन देने का काम करेगा। They are named connective tissue because of their special function of linking and supporting other tissue और organ of the body. They range from soft connective tissue to specialized type. तो बेटा इसकी कई रेंज हैं, सबसे ज़्यादा पाया जा रहा है तो रेंज भी होगी। सॉफ्ट कनेक्टिव टिश्यू से लेके स्पेशलाइज्ड होंगे। अब देखो स्पेशलाइज में कौन कौन से हैं, जैसे कि कार्टिलेज, यही क्वेश्चन आ सकता है। स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू कार्टिलेज है, बोन है, एडिपोज एंड ब्लड। ठीक है, सॉफ्ट के बाद वाली बात कर रहे हैं, यानी इसको अगर हम टाइप में बांटें तो तीन टाइप में बांट सकते हैं। एक सॉफ्ट यानी लूज कनेक्टिव टिश्यू, एक थोड़ा सा डेंस हो जाएगा तो उसको बोलते हैं डेंस कनेक्टिव टिश्यू, और एक बन जाएगा बेटा special connective tissue. In all connective tissue except blood the cell secrete fibres of structural protein called collagen और इलास्टिन। ये बड़ा अच्छा लाइन रहा कि भैया कोई भी कनेक्टिव टिश्यू होगा उसमें फाइब्रोब्लास्ट या फाइब्रोसाइट्स क्या सिक्रेट करेंगे, फाइबर, जैसे कि कोलेजन फाइबर या इलास्टिन फाइबर। लेकिन बेटा आपका ब्लड एक ऐसा है वो फाइबरलेस होगा, क्योंकि एक ऐसा होता है फ्लूइड होता है, और फ्लूइड में अगर फाइबर डाल दोगे तो क्या हो जाएगा, जाम हो जाएगा, इसलिए कहते हैं भैया इसको फाइबरलेस करिए। The fibres provide strength, elasticity and flexibility to the tissue. ठीक है ना, बोलो बोलो बोलो, फाइबर क्या देते होंगे? स्ट्रेंथ, मजबूती, elasticity and flexibility to the tissue. These cells also secrete modified polysaccharide which accumulate between cells and fibers and act as a matrix या ग्राउंड सब्सटेंस। अब बेटा इन्हीं सेल से बेटा मॉडिफाइड पॉलीसेकेराइड निकलेंगे जो फाइबर के बीच में ऐसे पड़े रहेंगे जैसे फ्लूइड है, वो किसकी तरह काम करेगा? ग्राउंड टिश्यू की तरह। Connective tissue are classified into three types, तीन प्रकार के होते हैं, loose connective tissue, dense connective tissue and specialised connective tissue.
फिगर भी इंपॉर्टेंट है बेटा, यहाँ पे देख लीजिए लेबलिंग आ चुकी है। तो ये बेटा फाइबर को बनाने वाली सेल क्या होगी, फाइब्रोब्लास्ट, कोलेजन फाइबर हो गया। यहाँ पे एक और बड़ी सी सेल लग रही है, इसका शेप डेफिनेट नहीं है, इसका मतलब क्या होगा, डब्ल्यूबीसी। भाई डब्ल्यूबीसी की शेप क्या होती है, निश्चित नहीं होती। अगर बेटा डब्ल्यूबीसी आप आगे चल के पढ़ोगे तो डब्ल्यूबीसी में एक टाइप आता है मोनोसाइट। मोनोसाइट बेटा वेंडरिंग सेल है, यानी कि आपका जो ब्लड है होता है उसमें टहलती हुई मिलेंगी। लेकिन अगर ये किसी टिश्यू में जाके बैठ जाती हैं तो इसका नाम हम लोग रख देते हैं मैक्रोफेज की कैटेगरी, भक्षण करने वाली कोशिकाएं। तो ये डब्ल्यूबीसी का ही बैठा हुआ फॉर्म है। पहचानोगे कैसे, शेप डेफिनेट नहीं होगी। और यहां पे देखो एक बहुत खूबसूरत सेल बना है, मास्ट सेल। और बेटा मास्ट सेल से आपके हिपेरिन निकलेगा, हिस्टामिन एंड सेरोटोनिन, राइट। क्या क्या बोलो बेटा, heparin, histamine and serotonin, clear? Heparin, histamine and serotonin. देखो भाई, चाहे तो हम आपको जितना पढ़ाए हैं इतना आपको दो घंटा में पढ़ाया जाएगा, ये तो आप भी जानते हो। इतना चीज़ें अभी तक जहाँ पहुँचे इतना दो घंटा में आपके लिए पढ़ाया जाएगा। तो आपसे बैठ के हम बातें करें, यस हेलो माय डियर, हो ऐसे करते रहें, तो ये वेस्टेज ऑफ टाइम मुझे लगता है। और ये हमारे जो सर हैं, सिंह सर हैं, मेंटोर हैं, उनका भी मानना है कि सीधी बात, नो बकवास, आप अपनी गोल पे फोकस्ड रहिए, पढ़ाई करना है बेटा आपका, इंटरटेनमेंट नहीं करना है। हाँ, बोर नहीं होने देना चाहिए, ये बात अलग है, लेकिन इंटरटेन मतलब क्या होता है, डांस करें क्या आपके लिए यहाँ पे, हाँ? तो हिपेरिन बेटा होता है एंटीकोगुलेंट, हिस्टामिन होता है वैसोडायलेटर, सेरोटोनिन होता है वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर। और आजकल तो यूट्यूब पे हजारों डांसिंग प्रोग्राम चल रहे हैं, हाँ? कच्चा बादाम कच्चा बादाम, मैं झुकेगा नहीं साला, पता नहीं क्या क्या आता रहता है। हाँ सर, यस पढ़ेंगे भाई, क्यों जिंदगी में कितनी बार झुके होंगे पता नहीं, लेकिन डायलॉग मारेंगे, ए मैं झुकेगा नहीं साला। ये छोटे छोटे बुल्ले बुल्लू भर के बच्चे भी ये सब कर रहे हैं। चलो तुम लोग भी NEET से बोल देना, जो NEET exam है ना, या जो परिस्थितियां आएंगी मुश्किल समय, तो उसको कह देना मैं झुकेगा नहीं। Loose connective tissue has cells and fibers loosely arranged in a semi-fluid ground substance. For example, areolar tissue present beneath the skin. हाँ, हमको वही याद है, हमको सब्जेक्ट याद है यार। हाँ, हिपेरिन बेटा कार्बोहाइड्रेट होगा। अब बेटा याद रखना होगा आपको लूज कनेक्टिव टिश्यू में याद रखिएगा कि भाई लूज है तो ढीला ढाला होगा, तो इसमें फाइबर जो होंगे बहुत कम होंगे। तो loosely arrange in a semi fluid ground substance होगा, जैसे कि एरियोलर टिश्यू, और ये स्किन के जस्ट नीचे पाई जाती है। तो याद करो अगर किसी किसी में यही एरियोलर टिश्यू ज़्यादा हो जाता है, स्किन जैसे लगती है पिलपिली सी है, छुओ कह रहे यार बड़ा नरम लग रहा है वो, ठीक है। Often it serve as a support framework for the epithelium. तो हमारी जो एपिथेलियम है, इसी देखो कितना अच्छी चीज बनाई जाती है। देखो मसल आया, मसल के बाद आपका उसके ऊपर एपिथेलियम लगाया गया, और एपिथेलियम और मसल के बीच में कनेक्टिव टिश्यू था कौन सा, लूज एंड फैट। लूज के ही टाइप होते हैं एरियोलर और एडिपोज, ये लगा दिया गया, आपका बॉडी का शेप बन गया। अंदर कौन से कनेक्टिव टिश्यू था, बोन, स्पेशल टाइप का। फिर उसमें पाइपलाइन वाला कौन सा था, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। तो हर जगह कनेक्टिव टिश्यू ही तो दिख रहा है आपका। तो अगर मैं अपने बॉडी के स्ट्रक्चर से समझाना चाहूँ तो देखो मसल है, मस्कुलर टिश्यू। अब उसके ऊपर मुझे कपड़ा लगाना था, तो भगवान ने कहा नहीं नहीं ऐसे कपड़ा मत लगाओ, सुनो क्या करो, उसमें क्या करो, लूज कनेक्टिव टिश्यू का फ्लूइड लगा दो, कुछ फैट लगा दो, खाना पीना खाते हो तो फैट लगा दो, और उसके बाद पाइपलाइन बिछा दो, पाइपलाइन मतलब ब्लड वेसल्स, थोड़ा सा उसका कनेक्शन इलेक्ट्रिक वायर बिछा दो यानी कि न्यूरॉन्स। और क्या करो, इनको भाई इंटैक्ट खड़ा रखना है तो एक डंडा नुमा स्ट्रक्चर लगा दो यानी कि बोन, तैयार बॉडी। ऐसे ही किया गया और कुछ नहीं है। Often it serve as a support framework for epithelium. Epithelium के लिए क्या होगा बेटा, सपोर्ट फ्रेमवर्क होगा। It contains fibroblast cell that produce and secrete fibre. तो बेटा देखना कभी-कभी फाइब्रोब्लास्ट और कभी-कभी फाइब्रोसाइट आता है, तो याद रखना फाइब्रोब्लास्ट इमेच्योर होगा और फाइब्रोसाइट मैच्योर फॉर्म होगा, ये अंतर है। थैंक यू शुभम भाई। मैक्रोफेजेस एंड मास्ट सेल्स, तो भाई ये फाइब्रोब्लास्ट हो गया, मैक्रोफेजेस मैंने दिखाया ही था, फैगोसिटिक होता है। मास्ट सेल से तीन चीजें निकलती हैं, हिपेरिन, हिस्टामिन एंड सेरोटोनिन। और बेटा याद रखना मैक्रोफेजेस भी मैंने आपको क्लियर कट बता दिया है कि जो मैक्रोफेजेस होते हैं एक्चुअली मोनोसाइट जब जाके किसी टिश्यू में बैठता है तब उसका नाम रखते हैं मैक्रोफेजेस। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नाम होता है। Adipose tissue is another type of loose connective tissue located mainly beneath the skin.
तो अब भगवान ने कहा कि यार देखो मसल के ऊपर तुमने क्या कर दिया, लूज कनेक्टिव टिश्यू लगा दिया एरियोलर, और उसके ऊपर ये स्किन लगा दिया, एपिथेलियम लगा दिया, तो कहीं वो ध-, धसा हुआ है, कहीं पे उभरा हुआ है, कहीं पे धसा हुआ है, कहीं पे उभरा हुआ है, सही से उसका फ्रेमवर्क नहीं आ रहा था, एक पूरा शेप नहीं आ रहा था। भगवान ने कहा रुको, इसको कुछ चर्बी दो, फैट दो, गद्दा उसमें लगा दो, जहां जहां ऐसा हो पैचिंग कर दो गद्दे की। तो याद करो जब बॉडी अच्छे से शेप में आती है तो वहां पे थोड़ा सा फैट का डिपोजिशन हो जाता है। तो यही बात है। The cells of this tissue are specialised to store fats. दो काम होगा, एक तो बेटा क्या करेगा, प्रॉपर शेप देगा बॉडी को, और साथ ही साथ एक्सेस न्यूट्रिएंट को, जो ज्यादा की संख्या में न्यूट्रिएंट होगा इसको स्टोर भी करेगा। The excess of nutrient which are not used immediately are converted into fats and are stored in this tissue. Simple सी बात। चलिए भाई खत्म। Fibres and fibroblast are compactly packed in the dense connective tissue. तो डेंस नाम रखा गया तो भाई फाइबर्स इसमें क्या होंगे, कॉम्पैक्टली पैक्ड होंगे। लेकिन अगर ये फाइबर का जो अरेंजमेंट होता है वो भी इंपॉर्टेंट है। इर्रेगुलर है, मान लो कोई ऐसा लगा हुआ है, कोई ऐसा लगा हुआ है, कोई ऐसा लगा हुआ है, तो एक हो गया इर्रेगुलर अरेंजमेंट, और एक होता है बेटा एक के ऊपर एक पैरेलल लगा हुआ है, तो पैरेलल लगा हुआ थोड़ा मजबूत होगा, ठीक है ना, और इर्रेगुलर होगा तो मजबूती उतनी अच्छे से नहीं होगी। जैसे कि ये देखिए, ये तो जो पहला है इसमें देखिए अरेंजमेंट, और जो ये दूसरा है इसका अरेंजमेंट देखिए, तो लग रहा है कि भाई इसमें तो उल्टा पुल्टा लगा हुआ है, लेकिन इसमें पैरेलल लगा हुआ है कोलेजन फाइबर, तो ये रेगुलर हो गया और ये हो गया इर्रेगुलर। मजबूत कौन ज्यादा होगा, dense regular. Orientation of fibers are regular और irregular pattern and are called dense regular and dense irregular. Example आपको याद करना है, आगे बढ़ जाते हैं। फिर इसके बाद बात करते हैं, in the dense regular connective tissue the collagen fibres are present in two rows between many parallel bundles of fibres. जैसे कि tendon and attach to skeletal muscle to the bone and ligament which attach one bone to another. ये बेटा आपके डेंस रेगुलर के एग्जांपल हो गया टेंडन एंड लिगामेंट। और प्यारे प्यारे फ्यूचर डॉक्टर याद रखिएगा आप, ये जो मान लीजिए बोन है, बोन को मसल से जोड़ने में हेल्पफुल होगा आपका टेंडन, ये है आपका टेंडन।
ये है आपका मसल, ये हो गया आपका बोन। और ये मसल कौन सा होता है? स्केलेटल मसल, ये भी ध्यान रखिएगा। अगर मान लो मैं यहाँ पे विसरल मसल डाल दूं तो गलत हो जाएगा। अब एक बोन है और बेटा ये दूसरा बोन है, तो एक बोन को दूसरे बोन से जोड़ने वाला जो बैंड होता है उसको बोलते हैं लिगामेंट, ठीक है। और दोनों है type of dense regular connective tissue. अब बेटा बात करते हैं डेंस इर्रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू की। तो इसमें जो ओरिएंटेशन होगा ये बेटा क्या होगा, इर्रेगुलर पैटर्न में होगा, तो उतनी मजबूती नहीं मिलेगी। मेनी फाइबर तो होंगे लेकिन ओरिएंटेड डिफरेंटली, यानी अलग अलग, कुछ ऐसा होगा तो कुछ ऐसा, कुछ ऐसा। और बेटा ये स्किन, स्किन के नीचे थोड़ी सी वाइट लेयर में पाई जाती है, तो बिलो द स्किन वर्ड याद कर लीजिए, काम खत्म। अब इसके बाद आता है bone, blood, cartilage are various type of specialised connective tissue. तो हमने क्या पढ़ लिया आपका loose connective tissue, dense connective tissue. अब तीसरा आता है specialised connective tissue. Knee joint नहीं, कोई भी भाई हर जगह होगा, जहां भी ज्वाइंट आएगा। हाँ, the intercellular material of cartilage is solid and pliable and resist compression. बड़ा अच्छा लाइन लिखी गई है। सॉलिड तो है, प्लाइबल है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो गए तो आपने जरूर कार्टिलेज चबाया होगा। कभी-कभी जो हड्डी खाते हो आप, मतलब हड्डी नहीं खाते हो, जो लेग पीस खाते हो तो उसका जो बोन का ऊपर के कैप नुमा स्ट्रक्चर लगा होता है जिसको आप चबा जाते हो कभी-कभी, वो क्या है, सॉलिड तो है लेकिन क्या है, प्लाइबल है, यानी उसको चबा सकते हो। एंड रजिस्ट कंप्रेशन, ये बड़ी अच्छी बात रही है, कंप्रेशन को रजिस्ट करता है। और एक चीज हमको सिखाता है कि जब बहुत ज्यादा मुश्किल परिस्थिति आए तो थोड़ा सा झुक भी सकते हो, पुष्पाराज नहीं बनने का, नहीं तो टूट जाओगे। इस रेंज में जैसे बोन है, जैसे मान लीजिए ये बोन नुमा स्ट्रक्चर है, अगर इस पर ज्यादा प्रेशर आएगा और ये झुकेगा नहीं तो टूट जाएगा पट्ट से। लेकिन कार्टिलेज इस केस में ज्यादा अच्छा रहा, उस पर जब आया तो वो अपने आप को क्या किया, झुक गया, जिससे कंप्रेशन को क्या किया, रजिस्ट किया, और जैसे ही वो प्रेशर हटा तुरंत अपने ओरिजिनल पोजीशन पे आ गया। Cells of this tissue by cartilage के लिए क्या वर्ड आएगा, कॉन्ड्रोसाइट। कॉन्ड्रो वर्ड याद रखिएगा। And are enclose in a small cavity within the matrix secreted by them. Most of the cartilage in vertebrate embryos are replaced by bone in adult. और बाद में बेटा यही कार्टिलेज वर्टिब्रेट में रिप्लेस हो जाते हैं बोन से।
अब बेटा एक चीज जरा देखो, यही लाइन आई थी मेंस 2012 में। कार्टिलेज बेटा आपका ये तो लिखा है कहाँ कहाँ पाया जाएगा। कार्टिलेज में जो प्रोटीन पाया जाएगा वो कैसा होगा, कॉन्ड्रिन। प्रोटीन भी लिख सकते हो कार्टिलेज में chondrin. Cartilage is present in the tip of nose, ये नोज टिप ए, ठीक है। Outer ear joints between adjacent bones of the vertebrae column, limbs and hands in adult, ठीक है ना, लॉन्ग बोन्स के एंड में पाया जाएगा। तो ये बेटा आपको सारी लाइनें याद होनी चाहिए, मेंस 2012 में आया था कॉन्ड्रिन प्रोटीन, क्योंकि अब बहुत रिड्यूस कर दिया गया है, पहले अच्छे से पढ़ाया जाता था। Bones have a hard and non pliable ground substance rich in calcium salt and collagen fibre. तो बोन थोड़ा सा अपने आप को मजबूती देने के लिए साल्ट रख लिया अपने अंदर, कैल्शियम साल्ट जैसे कैल्शियम फास्फेट, जिसके कारण उसकी मजबूती ज़्यादा हो गई, स्ट्रेंथ तो ज़्यादा मिला। तो it is the main tissue that provide structural framework to the body. तो हमारी बॉडी जब बनती है तो बेटा स्केलेटल सिस्टम से मिलकर बनी होती है। तो जो आपका इंडो स्केलेटन होता है उसमें मेन कौन होता है, बोन होता है। अगर बोन ना रहे तो हमारा, अगर जैसे मेरी बॉडी है, मेरी बॉडी को ऐसे पकड़ो, ऐसे छोड़ो तो बोन ना रहेगा तो ऐसे एक कपड़ा जैसे गिरता है वैसे गिर जाएगी। तो यानी मेरी बॉडी को एक स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क कौन दिया, आपका बोन ने। Bone support and protect softer tissues and organs. साथ ही साथ बोन बेटा जो सॉफ्टर टिश्यू जैसे हार्ट हो गया, लंग्स हो गया, इसको सपोर्ट कर रहा है। इसे मार रहे हो तो चोट नहीं लग रही क्योंकि बोन है, रिब्स है। बोन की सेल को बेटा यहाँ पे ऑस्टियो वर्ड आता है, ऑस्टियोसाइट कहलाएगा, और इसमें स्पेस पाए जाते हैं उसको बोलते हैं लेकुनी। लिम्ब बोन में जैसे लॉन्ग बोन हो गया तो ये बेटा सर्व करेंगे वेट बियरिंग फंक्शन। जैसे मेरा इस समय पूरा वेट कहाँ पे है, लेग पे है, पैर पे है। और साथ ही साथ स्केलेटल मसल के साथ मिलके जब अभी आपके साथ मैं बातचीत कर रहा हूँ, मूवमेंट कर रहा हूँ, ये कौन करा रहा है, बोन ही करा रहा है। यहाँ पे जो प्रोटीन पाई जाती है वो होती है ओशीन, ठीक है, और एक प्रोटीन और है कसीन, ओसीन एंड कसीन, ये होता है मिल्क प्रोटीन। तो भाई ओसीन ये हो गया bone, casein milk. Skeletal muscle के साथ जुड़ के बेटा मूवमेंट करेंगे। बोन के अंदर बोन मैरो, मेरा भाई मैरो, ये इंपॉर्टेंट है। जितने भी प्रकार की ब्लड सेल्स बनती हैं कहां से बनती हैं, बोन मैरो से। ये हम लोग कहां पढ़ेंगे, सर्कुलेटरी सिस्टम में। In some is the site of production of blood cells.
Blood is a fluid connective tissue. Fluid connective tissue blood है कंटेनिंग प्लाज्मा। भाई ब्लड में क्या पाएगा? Blood plasma and red blood cells, white blood cells and platelets. पूरा डिटेल में इसका जो संख्या आएगी सब पढ़ेंगे आगे चल के, लेकिन अगर परसेंटेज याद करने का मन कर रहा है तो याद ही कर लो। तो 55% प्लाज्मा होता था और 45% आपके सेल्स पाए जाते थे, जिसका दूसरा नाम होता था फॉर्म्ड एलिमेंट। क्या नाम होता था बच्चा? Formed element. It is the main circulatory fluid that help in the transport of various substance. You will learn. देखो लिख भी दिया, लिखा है, चिंता ना करो, 17 और 18 चैप्टर में तुम्हें हम पढ़ाएंगे। चलिए आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं बच्चों। देखिए हम आप लोग के साथ, हम लोग रात भर अभी क्लास लिए होंगे, हो सकता है पूरा, पूरी बायो रिवाइज कराया, तो हर प्रकार के बच्चे के लिए हमारी स्ट्रेटजी तैयार रहती है। फिर NCERT लाइन बाय, फिर इसका हम लोग PYQ भी करा देंगे आज। साथ ही साथ बेटा आज हमारा 6:30 बजे से इसी जो 3 चैप्टर हमने पढ़ा दिया है, मार्फोलॉजी, स्ट्रक्चरल और एनाटॉमी, इसका रैपिड फायर विद PYQ करा दिया जाएगा। तो इतनी बार कराएंगे बेटा, हाँ भाई पढ़ा देंगे, देखते हैं। थोड़ा सा कॉकरोच, अर्थवार्म, ये सब चीज़ें क्या है, थोड़ी सी ट्रिकी हैं, तो एक साथ हो सकता है दिमाग में ना घुसे, तो हो सकता है कल थोड़ा सा छोटा सा लेक्चर ले लेंगे अलग से कॉकरोच और फ्रॉग का। Muscle tissue, each muscle is made up of many long cylindrical fibers arranged in a parallel arrays. तो भाई मसल सिलेंड्रिकल फाइबर का बना होगा और पैरेलली लगा होगा। These fiber are composed of numerous fine fibrils called myofibrils. और फाइबर के अंदर छोटे-छोटे फाइब्रिल्स पाए जाते हैं जिसको बोलते हैं myofibrils. Muscle fiber contract, shorten in response to stimulation, then relax, lengthen and return to their uncontracted state in the coordinated fashion. तो बेटा इसमें शॉर्टनिंग होती है और लेंथनिंग होती है, सिकुड़ना और फैलना। Their action move the body to adjust to the change in the environment and to maintain the position of the various part of the body. जैसे हाँ, जैसे मैंने अपने हाथ को ऐसे मोड़ा तो कौन सा मसल ने कॉन्ट्रैक्ट किया बेटा? बाइसेप्स ने, ठीक है ना। और जब मैंने अपने हाथ को ऐसे खोला, ठीक है ना, तो इसको कौन सा मसल होती है बेटा? ट्राइसेप्स मसल इसको ऐसे खोलती है, ठीक है।
Their action move the body to adjust the changes in the environment and to maintain the positions to the various part of the body. In general, muscle play an active role in the all movement of the body. Muscle are of three types: skeletal, smooth and cardiac muscle. तो इसमें बेटा मसल का स्ट्रक्चर नहीं बताया गया। मसल का स्ट्रक्चर जब हम लोग पढ़ेंगे वहाँ पे स्केलेटल सिस्टम यानी कि लोकोमोशन एंड मूवमेंट वहाँ पे दिखाया गया है, लेकिन टाइप ऑफ मसल यहाँ पे बताया गया है। हाँ भाई आज भी क्लास होगी, नहीं 8 बजे नहीं, 6:30 बजे है। Rapid fire. Skeletal muscle tissue is closely attached to a skeletal bones. In a typical muscle such as biceps, striated यानी striped skeletal muscle fiber are bundled together in a parallel fashion. A sheath of tough connective tissue encloses several bundle of muscle fiber. फिर लिख दिया देखो, you will learn in more in chapter number 20। तो बेटा स्केलेटल मसल का अपीयरेंस कैसा होता है? स्ट्राइप्ड होता है। फंक्शन कैसा होता है? वॉलंटरी। जैसे मैंने कहा देखो, मैंने फ्लेक्शन एक्सटेंशन, फ्लेक्शन एक्सटेंशन, मोड़ दिया खोल दिया, मोड़ दिया खोल दिया। तो कहने का मतलब ये मैं अपने मन से कर रहा हूं, इसका मतलब क्या हो गया बेटा आपका वॉलंटरी होगा। देखने में देख-, कैसा दिखता है? स्ट्राइप्ड होता है। स्ट्राइप्ड मतलब होता है इसमें पट्टीदार होगा। लेकिन मैं आपको इस फिगर के जरिए कुछ पॉइंट लिखवाना चाहूंगा। तो बेटा ये देखो, पहला है स्केलेटल मसल का, तो देखिए पट्टीदार दिख रहा है, सिलेंड्रिकल है, लेकिन बेटा एक खास बात यहां पर आती है, मल्टी न्यूक्लिएट होता है। तो कैसा हो गया? सिलेंड्रिकल और साथ ही साथ स्ट्राइप्ड, और एक पॉइंट आता है बेटा आपका मल्टी न्यूक्लिएट। मल्टी न्यूक्लिएट कैसा होता है बेटा आपका? मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, राइट। नहीं नहीं नहीं, 6 बजे से 3 बजे तक नहीं होगा बेटा। इसके बाद बेटा देखो स्मूथ मसल फाइबर कैसा है, एक तो बेटा, और बेटा ये देखो बंडल है कई सारे, यानी एक ग्रुप में है। स्मूथ मसल फाइबर देखो सिलेंड्रिकल नहीं है, कैसे हैं? बीच में मोटा और किनारे पे टैपर्ड। ऐसा स्ट्रक्चर जो बीच में मोटा और किनारे पे टैपर्ड हो, इसको हम लोग बोलते हैं बेटा फ्यूजीफॉर्म। क्या बोलते हैं? फ्यूजीफॉर्म। मतलब कैसा शेप होगा? स्पिंडल शेप होगा।
साथ ही साथ बेटा ये अकर सिंगली, बंडल में नहीं है, अकेले पाए जाते हैं। अकर्स सिंगली, अकेले पाए जाएंगे। और साथ ही साथ बेटा यहां पे देखो हर सेल में एक न्यूक्लियस है, यानी यूनी न्यूक्लिएट है। ये थोड़े सा अंतर है, एक साथ आप चाहो तो अंडरलाइन कर लो। सिर्फ यही मल्टी न्यूक्लिएट होता है, बाकी सारे कैसे होते हैं, यूनी न्यूक्लिएट। यहां पे देखो ये भी ब्रांच्ड है, इसमें ब्रांचिंग उसमें ब्रांचिंग नहीं है। तो ये कैसा है, ब्रांच्ड सिलेंड्रिकल है। सिलेंड्रिकल तो है लेकिन इसमें देखो ब्रांच है, जैसे ये आया देखो एक दो ब्रांच निकल गई, ठीक है। तो ब्रांच्ड सिलेंड्रिकल। न्यूक्लियस देखोगे तो कैसा, यूनी न्यूक्लिएट है। और साथ ही साथ बेटा यहाँ पे जंक्शन में एक बेटा इंटरकैलेटेड डिस्क पाया जाता है, ये इसकी खास बात है, इंटरकैलेटेड डिस्क। देखने में कैसा होता है बेटा, स्ट्रिएटेड होता है, लेकिन ये वर्क कैसा होता है इसका, इनवॉलंटरी होता है। ये बड़ा खतरनाक है, देखने में तो स्केलेटल मसल जैसा दिखेगा और कार्य करने में कैसा होगा, स्मूथ मसल जैसा, ठीक है। तो ये हो गया बेटा आपका बंडल में सिलेंड्रिकल होते हैं, स्ट्राइप्ड होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं, अकेले पाए जाते हैं, स्पिंडल शेप्ड होते हैं, फ्यूजीफॉर्म होते हैं, यूनिन्यूक्लिएट होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं, यूनिन्यूक्लिएट होते हैं और जंक्शन में पाया जाता है इंटरकैलेटेड डिस्क। आगे बढ़ जाते हैं भाई, चलिए। तो the smooth muscle fibre tapered at both end, fusiform लिखा भी है, and do not show striation. Already आपको मार्फोलॉजी हमने पढ़ाया है, तो मार्फोलॉजी में बेटा जो रेडिश होता है, टैप रूट ऑफ रेडिश, वो भी स्पिंडल शेप होता है, फ्यूजीफॉर्म होता है। इसके बाद generative nucleus of pollen grain, वो भी कैसा होता है, स्पिंडल शेप फ्यूजीफॉर्म होता है। और जो माइटोटिक स्पिंडल होता है वो भी बेटा कैसा होता है, फ्यूजीफॉर्म, स्पिंडल नाम ही रखा गया तो spindle shaped. Cell junction hold them together and are bundled together in a connective tissue sheath. The wall of internal organs such as the blood vessel, stomach and intestine contain this type of muscle tissue. तो ब्लड वेसल्स में, स्टमक में, इंटेस्टाइन में ये पाया जाएगा, यानी जहां पे फंक्शन कैसा हो, इनवॉलंटरी जैसा हो, जो आप अपने विल से डायरेक्ट रेगुलेट ना करें, सोचें और तुरंत उसको कर लें, ऐसा नहीं कर पाएंगे।
Smooth muscle are involuntary as their function can not be directly controlled. एक क्वेश्चन आता है, स्मूथ मसल का फंक्शन ब्रेन रेगुलेट नहीं करता, ये बात गलत है, ब्रेन करता है, ब्रेन ही सारा काम करेगा भाई। ब्रेन में दो प्रकार के रेगुलेशन होते हैं, एक होता है कॉन्शियस एफर्ट वाला जो डायरेक्ट होगा, जब हम सोचेंगे उसमें एफर्ट लगाएंगे तब कर पाएंगे, और एक होता है सब कॉन्शियस एफर्ट जिसमें हमें सोचने की जरूरत नहीं होती है। Smooth muscle are involuntary as their functioning cannot be directly controlled. We usually are not able to make it contract merely by thinking about it as we can do with the skeletal muscle. सिर्फ सोचने मात्र से आप इसको नहीं कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं जैसा कि हम लोग स्केलेटल मसल में करते हैं। एक कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म से जाएगा autonomous nervous system. Cardiac muscle tissue is contractile tissue present only in the heart. ये तो खतरनाक बात होगी, सिर्फ और सिर्फ कहां पाया जाएगा बेटा, हार्ट में पाया जाएगा। Cell junction fuse the plasma membrane of cardiac muscle cells and make them stick together. तो भाई सेल जंक्शन तो जोड़ेगा ही जोड़ेगा। कम्युनिकेशन जंक्शन, अब यहाँ पे लाइन इंपॉर्टेंट थी, कम्युनिकेशन जंक्शन जो मैंने ऑलरेडी बता दिया लेकिन आपको याद करना पड़ेगा। Communication junction intercalated disc at some fusion points allow the cells to contract as a unit, that is when one cell receive a signal to contract, its neighboring cell are also stimulated to contract. तो एक सेल से दूसरे सेल में बेटा जो कम्युनिकेशन का काम करता है उसका नाम होता है इंटरकैलेटेड डिस्क। तो मस्कुलर टिश्यू में बेटा वो स्ट्रक्चर याद होना चाहिए, कौन कैसे काम करता है। अब आता है न्यूरल टिश्यू, इसमें थोड़ी सी बातें पढ़नी है क्योंकि बाकी डिटेल में आपका न्यूरल सिस्टम जब पढ़ेंगे हम लोग ह्यूमन फिजियोलॉजी में तब आएगा। Neural tissue exert the greatest control over the body's responsiveness to changing condition. हमारे बॉडी को जो भी चेंजिंग कंडीशन में आप काबिल बनाता है वो कौन है बेटा आपका neural tissue. Neurons, the unit of neural system are excitable cells. The neuroglial cells which constitute the rest of the neural system protect and support the neuron. तो भाई नर्वस सिस्टम दो प्रकार की चीजों से मिलकर बनी होगी, न्यूरॉन्स और न्यूरोग्लायल सेल्स। न्यूरोग्लायल सेल्स भी कई प्रकार की होंगी, आगे हम लोग पढ़ेंगे microglia, astrocyte, dendro, oligodendrocyte, Schwann cells, ठीक है, जब हम लोग वहां पढ़ेंगे तो अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन अभी तक याद कर लो न्यूरॉन्स वाली जो होंगी ये बेटा आपका फंक्शनल यूनिट होगी, यानी ये क्या करेगी बेटा, जो आपका इंपल्स कंडक्शन में काम करेगी ये न्यूरॉन्स करेगी, और उसको सपोर्ट और प्रोटेक्शन का काम कौन करता है, न्यूरोग्लायल सेल्स।
Neuroglia make up more than one half the volume of neural tissue in our body. हमारे बॉडी में बेटा न्यूरोग्लिया हाफ से ज्यादा, more than one half the volume of neural tissue in our body. ठीक है, एक तो बेटा पॉइंट यहां पे रहा। आपने एल्गी में या प्लांट किंगडम में भी हाफ पढ़ा था, हाफ ऑफ द कुछ काम था वहां पे, क्या था जरा बताइए, पढ़ा चुके हैं, याद होना चाहिए। नहीं वो मल्टीपोलर है। यस, फोटोसिंथेसिस इन एल्गी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। When a neuron is suitably stimulated, an electrical distribution disturbance is generated which swiftly travels along its plasma. तो ये बेटा देखो डायग्राम बना हुआ है, ये बाइपोलर नहीं है बेटा, देखिए यहाँ पे ये सेल बॉडी से कई सारे प्रोसेस निकले हैं, तो मल्टीपोलर न्यूरॉन हो गया। Membrane arrival of disturbance, disturbance at neural ending और output zone trigger event that may cause stimulation और inhibition of adjacent neurons and other cell. फिर लिख दिया है you will study the detail in the chapter number 21, neural control and coordination. वहां पे पता चलेगा कि कैसे नर्व इंपल्स कंडक्शन होता है। बोलिए भाई, यहाँ तक कैसा लगा? इसी बात पे सभी लोग लाइक कर दो भाई, अब तक तो 100 लाइक हो जाने चाहिए थे। तो अब हम लोग स्टार्ट करेंगे ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग टिश्यू पढ़ लिया, क्या क्या पढ़ लिया? टिश्यू पढ़ लिया, इसको epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, neural tissue. अब भैया टिश्यू मिलकर क्या बनेगा? ऑर्गन, और ऑर्गन मिलकर क्या बनेगा? ऑर्गन सिस्टम। चलिए भाई, the basic tissue mentioned above organise to form organ which in turn associate to form organ system in the multicellular organism. Such an organization is essential for more efficient and better coordinated activities of millions of cells constituting an organism. कहा गया ऐसा ऑर्गेनाइजेशन इसलिए किया गया था कि ताकि बहुत अच्छे से काम हो सके, कोऑर्डिनेटेड वे में हो सके, क्योंकि हमारे सेल में मिलियंस ऑफ सेल्स पाई जाती हैं, ट्रिलियंस में पाई जाती है, मिलियन लिखा है अलग बात है।
Each organ in our body is made up of one or more type of tissue. For example, heart में अगर हम लोग हार्ट में तो heart is consist of all the four type of tissue, जैसे epithelial, connective, muscular and neural tissue. तो ये लाइन चाहो तो आप याद कर सकते हो कि ऐसा नहीं कि हार्ट में आपने देखा तो आपने बस बोल दिया सर हार्ट बना है आपका कार्डियक मसल से, अरे नहीं, उसमें एपिथेलियल भी होगा, कनेक्टिव टिश्यू भी होगा, न्यूरल भी होगा। We also notice after some careful study that the complexity in organ and organ system displays certain discernible trend. This discernible trend is called evolutionary trend. अगर देखना है तो जैसे देखो Porifera cell aggregate, Coelenterata tissue, Ctenophora tissue, Platyhelminthes में ऑर्गन आया और ऑर्गन सिस्टम आया लेकिन अभी वेल डेवलप्ड नहीं है, जैसे कि डाइजेस्टिव सिस्टम आ गया लेकिन अभी इनकम्प्लीट था। एस्केलमिन्थिस में organ system, complete digestive system. Annelida में नेक्स्ट ऑर्गन सिस्टम आया बेटा आपका क्या, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज्ड वाला। और आर्थ्रोपोडा में नेक्स्ट सिस्टम आ गया आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम। और जैसे जैसे हम लोग नॉन कॉर्डेट से कॉर्डेट में बढ़ते गए वैसे ऑर्गन सिस्टम वेल डेवलप्ड होता गया। शुरुआत में जो ब्लड सर्कुलर सिस्टम आया था, जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, तो कैसा था, सिंपल टाइप का था। फिशेस में, वर्टिब्रेट में भी फिशेस में क्या था, दो चैम्बर थे, सिंगल सर्कुलेशन था। रेप्टाइल में कैसा था, एम्फीबिया में कैसा था, इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन था। लेकिन बर्ड और मैमल्स में कैसा हो गया, कंप्लीट डबल सर्कुलेशन हो गया। तो ये कैसा ट्रेंड है, इवोल्यूशनरी ट्रेंड है, बदलाव होगा अकॉर्डिंग टू NEET. बुरहान खान बेटा, जो शेड्यूल आपको बायो वाला मिला हुआ है फुल लेंथ का, वीडियो पड़ा होगा सर का, हमारे इंस्टीट्यूट पे वीडियो पड़ा होगा फुल लेंथ टेस्ट सीरीज का, उसका जो शेड्यूल है उसके एक दिन पहले, वैसे आज हम, आज सर आपको, अ, फुल लेंथ का कैसे टेस्ट होना है, कब उसका डिस्कशन होना है, कब उसका बेटा रैपिड फायर होना है, ये पूरा शेड्यूल आज सर आपको दे देंगे। तो आपके लिए एक अच्छा हो जाएगा कि यार चलो ठीक है, इस, इस समय पे सर लोग आएंगे, तो आपको हेक्टिक नहीं रहेगी, नहीं तो कभी-कभी छूट भी जाएगा, ठीक है ना। अब भैया इवोल्यूशन आप पढ़ोगे क्लास टेन में तो कहते भैया हम पढ़ चुके हैं। You are being introduced to morphology and anatomy of three organism at different evolutionary level to show their organisation and functioning. तीन ऑर्गेनिज्म की बेटा हम लोगों ने यहाँ पे मार्फोलॉजी और एनाटॉमी देखनी है, कौन कौन सा आपका earthworm, cockroach and frog. Morphology refer to the study of form of और एक्सटर्नली विजिबल फीचर। तो बाहर से जो दिखने वाला रूप है उसको देखना is called morphology. In the case of plant और microbes the term morphology precisely means only this, but in case of animal this refer to the external appearance of the organs और पार्ट ऑफ द बॉडी।
The word anatomy conventionally is used for the study of morphology of internal organ in the animals. You will learn the morphology and anatomy of the earthworm, cockroach, frog, representing invertebrate and vertebrate. क्या बात है, क्या बात है। अर्थवर्म और कॉकरोच क्या है? इनवर्टिब्रेट हैं, और फ्रॉग भाई साहब क्या है? वर्टिब्रेट। तो ये आपको बताया जाएगा कि सर सुनो, सुनो सर सुनो, इनकी मॉर्फोलॉजी देखो, इनकी एनाटॉमी देखो और इनकी फिजियोलॉजी भी देख लो। तो इनवर्टिब्रेट कौन हो गए और वर्टिब्रेट कौन हो गए? आज है टेस्ट बेटा, आज है टेस्ट फुल लेंथ का, आप लोग ज्वाइन कर लीजिए फुल लेंथ टेस्ट सीरीज। अभी हम आपको लिंक प्रोवाइड कर रहे हैं जो इसका शेड्यूल का वीडियो है। पवन जी डाल दीजिए वीडियो। तो हम लोग आज स्टार्ट करेंगे बेटा अर्थवार्म, और अर्थवार्म स्टार्ट करने से पहले हम चाहेंगे 100 लाइक, तो स्टार्ट किया जाए। अर्थवार्म, अर्थवार्म, अर्थ मतलब जमीन, वर्म मतलब कीड़ा, जमीन में रेंगने वाला कीड़ा इज कॉल्ड अर्थवार्म। टॉपिक वाइज वाला बेटा कल है, यूनिट वाइज यूबीटी की बात कर रहे हो तो यूबीटी कल है। चलिए भाई, thank you Rohit, thank you. तो earthworm is a reddish brown terrestrial invertebrate. देखो अर्थवार्म पढ़ने पे हर बार यही बच्चा कहता है sir earthworm cockroach frog, sir earthworm cockroach frog, कहते हो कि नहीं कहते हो? कोशिश करते हैं अर्थवार्म को देखो कुछ थोड़ा सा अलग कर दें, हो सकता है कुछ याद ही हो जाए, ट्राई करते हैं। Earthworm is a reddish brown terrestrial invertebrate that inhabit the upper layer of the moist soil. तो भैया नमी वाले गीली मिट्टी में क्या होता है बेटा, ये अपर लेयर में पाया जाता है और देखने में कैसा होता है, रेडिश ब्राउन कलर का। सब लोगों ने केचुआ देखा होगा। During day time they live in the burrow made by boring and swallowing the soil. दिन के समय ये आपको ज़्यादा नहीं दिखते हैं क्योंकि ये बिल में छुपे रहते हैं, और उस बिल को कैसे बनाते हैं, उसको क्या करते हैं बेटा, बोर, छेद करते हैं और मिट्टी खाते रहते हैं, ठीक है। और मिट्टी खा के छेद भी कर देंगे, मिट्टी खा के निकाल देंगे। तो इसलिए किसान का फ्रेंड बोला जाता है, क्योंकि मिट्टी को खा के जब डाइजेस्टिव सिस्टम से निकालता है तो खाद की तरह यूज होता है, और साथ साथ मिट्टी को क्या बना देता है, porous. In the garden they can be traced by their faecal deposit known as worm casting, ठीक है। जो मिट्टी खा के वो निकाला है उसको बोलते हैं वर्म कास्टिंग। तो इसके जरिए आप जान सकते हो अरे यहीं कहीं होगा केचुआ। The common Indian earthworm are Pheretima and Lumbricus.
हाँ भाई, तो कॉमन इंडियन अर्थवर्म कौन है बेटा आपके? फेरिटीमा एंड लम्ब्राइकस। तो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है बात, फेरिटीमा और लम्ब्राइकस था। Earthworm have long cylindrical body, the body is divided into more than 100 short segment which are similar, यानी मेटामियर्स अबाउट 100 टू 120 इन नंबर, 100 से 120 इन नंबर होता है। तो बेटा जरा एक बात बताइए कि यहाँ पे जो अर्थवर्म के बॉडी सेगमेंट होते हैं वो मेटामियर्स होते हैं। 2021 में भी क्वेश्चन आया था, आपको पता है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन। तो मेटामेरिक सेगमेंटेशन का एक खास बात यह थी, एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों डिवाइडेड होती हैं और कोई ना कोई आर्गन हर मेटामियर हर सेगमेंट में रिपीट करता है। ये लाइन होनी चाहिए। और देखना है इनका सेगमेंट कितने होते हैं, 100 से लेके 120 तक। अब बेटा इनके डार्सल सरफेस और वेंट्रल सरफेस को हम लोग पहचानने के लिए क्या देखना होगा, तो the dorsal surface of the body is marked by a dorsal median mid dorsal line, यानी डार्सल ब्लड वेसल। तो इनके डार्सल सरफेस जब देखना होगा, देखोगे एक ब्लड वेसल ब्लैक से गुजरेगी, मीडियन बीचों बीच डार्सल लाइन पे, तो जहां पे ये ब्लड वेसल गुजर रही है मतलब तुम समझ जाना वो डार्सल सरफेस है। Along the longitudinal axis of the body. The ventral surface is distinguished by the presence of genital opening. अगर हमें वेंट्रल सरफेस को देखना है तो वहां पे जेनाइटल ओपनिंग्स पाई जाएंगी, जिससे समझ जाओगे कि सर ये क्या है, आपके वेंट्रल सरफेस है। Anterior end consist of the mouth and the prostomium. अगर इसका एंटीरियर एंड देखना होगा तो जैसे मान लो अगर मैं बनाऊं तो ये एक ओपनिंग होगी, इसको क्या करोगे, mouth. Mouth is an opening है, ठीक है। जैसे हम लोग पूरा कभी-कभी सोच लेते हैं ये माउथ है, ये माउथ नहीं भैया, ये जो ओपनिंग है ना ये माउथ है। माउथ के बाद एक वर्ड लिखा प्रोस्टोमियम, और लिखा है क्या है, a lobe which serve as a covering for the mouth. कहते हैं एक डब्बे नुमा ऐसा स्ट्रक्चर होता है, इसको बोलते हैं प्रोस्टोमियम, ठीक है ना। And as a wedge to force open cracks in the soil into which the earthworm may crawl. बेटा वेज मतलब समझो, आप लोग देखते हो कि कभी कहीं पे मिट्टी या बालू हटाई जाती है तो एक कुदाल या फावड़ा लिया जाता है, जैसे ऐसे करके लोग फेंकते हैं मिट्टी, देखा होगा आप लोगों ने। तो उसको जो उसका लोहे का पोर्शन होता है उसको हम लोग बोलते हैं वेज नुमा स्ट्रक्चर, कैप नुमा होता है वेज, ठीक है। तो ये माउथ के पास ऐसे लगाए होते हैं और मिट्टी को ऐसे ऐसे हटा के आगे बढ़ते हैं।
तो भाई प्रोस्टोमियम आपका ये वेजनुमा है जो आपका बालू हटाने वाला उठाते हो उसकी तरह। The prostomium is sensory in function, साथ ही साथ बेटा ये सेंसरी फंक्शन होगा क्योंकि यही सबसे पहले टच करता है। The first segment is called peristomium. तो भाई मान लो अगर इसका पहला मेटामियर बनाओ तो फर्स्ट सेगमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिस्टोमियम। और बेटा खास बात यही रही आपकी, खास बात यही रही कि यही पार्ट आया था 2021 में स्टेटमेंट के तरह, तीन चार स्टेटमेंट दे दिया गया था और कई सारे, चलो ठीक है निधि, तो कई सारे बच्चे, कई सारे बच्चे कहने लगे कि सर ये प्रोस्टोमियम और पेरिस्टोमियम तो हम लोग पढ़े ही नहीं थे, इसलिए क्योंकि उन्होंने कॉकरोच पढ़ा ही नहीं था। तो बेटा याद रखना, प्रो मतलब होता है पहले, तो माउथ के ऊपर एक फावड़े नुमा स्ट्रक्चर लगा होता है, उसको बोलते हैं प्रोस्टोमियम, जो सेंसरी नेचर का होता है और जो मिट्टी हटाने का काम करता है। लेकिन जो पहला सेगमेंट है अर्थवार्म का, उसका नाम होता है पेरिस्टोमियम, ठीक है ना, क्या बोलते हैं उसको बेटा, पेरिस्टोमियम। बोलो ये बात समझ में आई, 2021 में आया था। The first body segment is called peristomium, buccal segment होगा, माउथ के बाद जो ये रीजन आता है बक्कल सेगमेंट होता है, which contain the mouth. In mature worm segment, देखो ये आराम से बहुत अच्छे से बना हुआ है और एकदम देखो डायग्राम बना है एकदम, वो जो, अ, बालू और मिट्टी हटाने वाला फावड़े के नुमा इस्तेमाल हो रहा है, ऐसे देखे होगे आप लोग। माउथ ओपनिंग है और पहला सेगमेंट हो गया पेरिस्टोमियम, ये हो गया प्रोस्टोमियम, बहुत अच्छे से बना है यहाँ पे। अब बेटा इसमें क्या कहते हैं, इसमें एक स्ट्रक्चर है, जरा दिखा देते हैं तब इससे समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखो ग्लैंडुलर पोर्शन होता है, इसको हम लोग बोलते हैं क्लाइटेलम। कहते हैं इस ग्लैंडुलर पोर्शन के इस साइड सारे रीजन को हम लोग क्या बोल देंगे, प्री क्लाइटेलर, और उसके बाद वाले रीजन को क्या बोल देंगे, पोस्ट क्लाइटेलर। तो तीन सेगमेंट बना दिया, क्लाइटेलम के पहले वाला, क्लाइटेलम के बाद वाला और क्लाइटेलर सेगमेंट। तो यानी इसकी पोजीशन हमें पता होनी चाहिए 14 टू 16, यानी कितना होगा 14, 15 एंड 16 सेगमेंट।
शिव स्पैम मत करो, नहीं ब्लॉक कर देंगे। तो क्या बोला मैंने अभी तक? मैंने सिंपल से बताया पहला सेगमेंट के बारे में। ऐसे याद करो, पहला सेगमेंट पेरिस्टोमियम, उसमें ओपनिंग माउथ, उसमें फावड़ा प्रोस्टोमियम, फावड़े का काम मिट्टी हटाना, सेंसरी नेचर, खत्म हो गया। चौदह से लेके सोलह, अब याद करो चौदह से लेके सोलह, चौदह पंद्रह सोलह क्लाइटेलर रीजन होता है, उससे पहले प्री क्लाइटेलर, उससे पहले उसके बाद में पोस्ट क्लाइटेलर। इतना बात याद होगी तो आगे बढ़ जाते हैं। अब बेटा क्लाइटेलर कैसा होता है? डार्क तो दिखा ही था और साथ ही साथ ग्लैंडुलर टिश्यू होगा। आगे चल के इसका बड़ा अच्छा काम आएगा भाई क्लाइटेलर का। Thus the body is divisible into three prominent region, pre-clitellar, clitellar and post-clitellar segment. Clear? चलिए, तो इतनी बातें याद हो गई, देखो आराम से कर रहे हैं। अब बेटा four pair of spermathecal aperture are situated into ventrolateral side. ये सब कहानी को अगर मैं तुम्हें दिखाना चाहूं तो मुझे लगता है कि ये अभी मैं पढ़ देता हूं, लेकिन ये फिगर देखोगे तो ज़्यादा समझ में आ जाएगा। इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें नहीं, इस फिगर को ये वाला देखो, देखो बेटा ध्यान दो, ध्यान दो, इसको कट करके दिखाया गया है। जैसे सेगमेंट नंबर पाँच को ध्यान दो और छः को ध्यान दो, तो हर सेगमेंट के बाद बेटा क्या होता होगा, उसमें एक पट्टी होता होगा, क्योंकि भाई सेगमेंटेड है। तो जरा देखो पांचवें और छठवें के बीच में जो डिप्रेशन है उसको क्या बोलोगे, इंटर सेगमेंटल ग्रुप। क्या बोलोगे, इंटर सेगमेंटल ग्रुप। चलिए बढ़िया है। अब जरा देखो छठा सेगमेंट, सातवां सेगमेंट, आठवां सेगमेंट, नौवां सेगमेंट, इसमें देखो दो कुछ मटकियां लगी हुई हैं और ये वेंट्रल साइड पे है और लेफ्ट और राइट है, तो क्या बोलोगे, वेंट्रोलैटरल है। तो इस पर मैथकी की पोजीशन क्या हो गई, सिक्स सेवन एट नाइन। तो शॉर्ट फॉर्म में हम लोग क्या कर देते हैं, सिक्स टू नाइन लिख देते हैं। ये मटकी के बारे में बात कर रहा है। लेकिन बेटा जो इसका ओपनिंग है, इसकी जो ओपनिंग है ये तो देखो जंक्शन बिटवीन पाँच और छः के बीच में है, ये क्या छः और सात के बीच में, ये क्या सात और आठ के बीच में है, और ये आठ और नौ के बीच में है। तो अगर मैं वर्ड बोलूं स्पर्मेथिकल अपर्चर, तो भाई देखो स्पर्मेथिकी तो समझ में आ गया कि sir yes you are right, छठे में पूरा कंप्लीट है, सातवें में है, आठवें में है, नौवें में है, चार पेयर है, वेंट्रोलेटरल है यानी वेंट्रल साइड और लेटरल लगा हुआ है, ठीक है। लेकिन इसकी जो पोर है स्पर्मेथिकल अपर्चर मतलब इसका जो ओपनिंग है वो इंटरसेगमेंटल ग्रुप पे पाया जा रहा है। तो पांचवें छठवें के जंक्शन में, छठे सातवें के जंक्शन पे, सातवें आठवें के जंक्शन पे और आठवें नौवें के जंक्शन पे पाया जा रहा है। तो इसलिए इसको मैं लिख देता हूं फिफ्थ टू नाइन्थ। तो बेटा ये बात बड़ा गड़बड़ लगता है, इसलिए याद रहना चाहिए कि स्पर्मेथिकी सिक्स टू नाइन है तो अपर्चर क्या होगा, उससे एक पहले सेगमेंट से मिलेगा फिफ्थ टू नाइन। तो बताइए ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया। अब इसके बाद देखो जरा 14 और 18 सेगमेंट को देखो। 14 सेगमेंट में देखो तो मान लो ओवरी है और ओवरी बेटा यहाँ पे आके बीचों बीच एक ओपनिंग करती है। तो 14 सेगमेंट में देखो बीचों बीच है और सारा हिस्सा कौन सा दिख रहा है, वेंट्रल साइड दिख रहा है। तो मिड वेंट्रल एक बेटा ओ, ओ ओपनिंग होती है, इसको बोलते हैं फीमेल जेनाइटल पोर। क्या बोलते हैं, फीमेल जेनाइटल पोर। मिड है, सिंगल है, वेंट्रल है। अब जरा देखिए मेल में 18 सेगमेंट में, 18वें सेगमेंट में यहां पे देखो दो ओपनिंग दिख रही, एक और दो। तो वेंट्रल साइड है और लेटरल है और एक पेयर ओपनिंग होती है मेल जेनाइटल पोर की। हालांकि अभी अच्छे से जब रिप्रोडक्टिव पढ़ाएंगे पढ़ा देंगे, लेकिन वहां की लाइन मुझे समझानी थी तो यहाँ से समझाना आसान हो गया। तो मुझे लगता है कि इस चैप्टर को फिगर से पढ़ डालो, खत्म हो जाएगा आपका। तो यही लाइन लिखा है, four pairs of spermathecal aperture are situated on the ventrolateral side of the intersegmental groove. पढ़ा दिया ऑलरेडी, पांचवें से नौवें सेगमेंट तक। A single female genital pore is present in the mid ventral line of 14 segment. तो अभी दिखाया था वो फिगर से ज्यादा समझ में आएगा। मिड होगा, सिंगल होगा, वेंट्रल लाइन होगा 14। और भैया, और भैया फीमेल में आता है एफ और 14 में आता है एफ, खत्म। फीमेल में क्या आता है 14 और एफ में क्या आता है 14, कह दो बस। फीमेल है तो 14 सेगमेंट पाया जाएगा आपका female genital pore. A pair of male genital pore are present on the ventrolateral side of the 18th segment. Male वाला आपको याद होना पड़ेगा, याद तो रहता है 14 और 18, लेकिन ये नहीं समझ में आता कौन किसके लिए है। तो 14F और मेल होगा बेटा पेयर में होगा, वेंट्रोलेटरल होगा, 18 सेगमेंट होगा।
बहुत सारे बेटा नेफ्रिडियोपोर पाया जाएगा क्योंकि इसका स्ट्रक्चर होता है एक्सक्रीटरी ऑर्गन नेफ्रिडिया। अब ये बेटा कॉमन बात ली गई, आगे अच्छे से आएगा सब। ये वाली लाइन अंडरलाइन करें, in each body segment except the first, last and clitellar, यानी पहला सेगमेंट, आखिरी सेगमेंट और क्लाइटेलम सेगमेंट को छोड़ के there are row of S shaped setae होगा embedded in the epidermal pits in the middle of each segment. Her segment के मिडिल पे बेटा एस शेप्ड सीटी पाए जाते हैं और सीटी बाहर निकल सकते हैं और अंदर खींच सकते हैं, और इसका प्रिंसिपल रोल होता है लोकोमोशन में। प्रिंसिपल रोल होता है बेटा लोकोमोशन में। तो ये याद रखना, ये टेरेस्ट्रियल एडाप्टेशन है। कैसा है? टेरेस्ट्रियल एडाप्टेशन है। लेकिन बेटा अगर आपको एक्वेटिक फॉर्म में जाना होगा जैसे कि नेरिस, तो वहां पे क्या पाया जाता था? पैरापोडिया। जब मैंने एनिमल किंगडम पढ़ाया था तो आपको बताया था। ठीक है, बुरहान खान करवाते हैं बच्चा। तो टेरेस्ट्रियल हो गया और पैरापोडिया। और बेटा याद रहना चाहिए आपको, जो पैरापोडिया होता है एक्वेटिक फॉर्म नेरिस में पाया जाता है, और S shaped setae for the terrestrial form. Extended मतलब बाहर निकालना, जैसे मैं दिखाऊं, एक्सटेंशन रिट्रैक्शन, एक्सटेंशन रिट्रैक्शन। आता है एनाटॉमी। पहले हम लोग पढ़ते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम की anatomy. The body wall of the earthworm is covered externally. Earthworm की बॉडी वॉल बेटा एक्सटर्नली कवर्ड होती है by a thin non cellular cuticle. तो बेटा याद रखना चाहिए कि इनकी बॉडी को क्या होगा, कवर करेंगे क्यूटिकल, थोड़ा सा क्या होगा, वैक्सी क्यूटिकल होगा जो मजबूत देगा, लेकिन कैसा होगा, नॉन सेलुलर होगा। बिलो विच द एपिडर्मिस पाया जाएगा, और एपिडर्मिस में दो मसल लेयर होगी, सर्कुलर एंड लॉन्गिट्यूडनल, जो इसको लोकोमोशन में हेल्प करेगी। इनर मोस्ट सिलोमिक एपिथेलियम होगा जो बॉडी कैविटी को क्या करता है, फेस करता है। तो आउटर मोस्ट लेयर क्या होगी, क्यूटिकल, नॉन सेलुलर होती है, प्रोटेक्टिव होती है, मॉइस्ट होती है। अर्थवार्म को हाथ में पकड़ो तो लगेगा गीला गीला, तो मॉइस्ट होने के कारण क्या करेगा, सरफेस से वो एयर का एब्जॉर्प्शन करेगा, क्योंकि इसमें कोई रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं पाया जाता अर्थवार्म में। उसके बाद जो एपिडर्मिस की लेयर आएगी उसमें सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल होगी, और साथ ही साथ जो अंदर की बॉडी कैविटी को फेस करने वाली एपिथेलियम होगी उसको क्या बोलोगे, सिलोमिक एपिथेलियम। तो बॉडी कैविटी को बोलते हैं सिलोम।
एपिडर्मिस जो बेटा बना होता है आपका single layer of columnar epithelial cell which contains secretory gland. तो बॉडी वॉल याद होना चाहिए भाई। माविया बेटा रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट नहीं है, क्लाइटेलम के अंदर ही आगे चल के वो जब 14 है तो वहाँ से क्या बनाएगा, एग और फीमेल को लेके जाते हुए उसी से ककून बनेगा और उसी ककून में क्या होगा, फर्टिलाइजेशन और development. The alimentary canal is straight tube and runs between first to last segment of the body. तो भाई कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है तो माउथ टू एनस रन करेगा। तो कहते हैं बेटा जो एलिमेंट्री कैनाल होता है वो पहले से लेके लास्ट सेगमेंट तक चलेगा। तेजी से थोड़ा पढ़ देते हैं इसको, अलग से हम आपको याद करा देंगे। टर्मिनल माउथ होगा, इसके बाद आएगा बक्कल कैविटी, 1 से 3 सेगमेंट होगा जो मस्कुलर फेरिंग्स में लीड करेगा। याद करना मस्कुलर फेरिंग की शुरुआत हो गई थी आपका एस्केलमेंथिस से। अ नैरो ट्यूब ईसोफेगस यानी 5 टू 7 सेगमेंट होगा ईसोफेगस, जो कंटिन्यूअस होगा बेटा एक मस्कुलर गिजर्ड में 8 से 9 सेगमेंट में। गिजर्ड का काम होता है चक्की नुमा, तो एक ग्राइंड करेगा सॉइल पार्टिकल को और डिकेइंग लीव्स को। गोपाल डरो मत, डर के आगे जीत है। स्टमक बेटा एक्सटेंड करता है 9 टू 14 सेगमेंट में। आपको पता होगा फूड जो होता है इसका डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर और सॉइल होता है। तो स्टमक में जब बेटा ये सॉइल वगैरह पहुँचते हैं उसमें ह्यूमिक एसिड पाया जाता है, तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए यहाँ पे पाए जाते हैं calciferous gland. 15 to last segment तक पाया जाता है इंटेस्टाइन, और 26 सेगमेंट आपको याद होना चाहिए, 26वां। तो भाई छोड़ो अब ये सब पढ़ना छोड़ो। माउथ पहले सेगमेंट में, इसके बाद आएगा बेटा बक्कल कैविटी है 1 से लेके 3, फेरिंग्स लिख लो 4 से लेके 5, ईसोफेगस लिख लो 5 टू 7, गिजर्ड लिख लो 8 टू 9, स्टमक हो गया 9 टू 14, इसके बाद इंटेस्टाइन 15 टू ऑनवर्ड। क्या क्या मैंने बोला, 1 से 3 बक्कल कैविटी, उसके बाद फेरिंग्स छोटा सा मस्कुलर फेरिंग्स 4 से 5 तक जाएगा। इसके बाद बेटा आपका 5 टू 7 आ जाएगा इसोफेगस, 8 टू 9 होगा गिजर्ड मस्कुलर जो ग्राइंडिंग करेगा सॉइल और डिकेइंग लीव्स को। इसके बाद बेटा आता है 9 टू 14 आपका स्टमक, जिसमें कैल्सीफेरस ग्लैंड पाए जाते हैं जो ह्यूमिक एसिड को न्यूट्रलाइज करते हैं। और 15 टू लास्ट होता है बेटा आपका इंटेस्टाइन। तो ऐसे याद होगा, हाँ अलग से लिखोगे तब याद होगा। अब बेटा आपका 26वां सेगमेंट खतरनाक है। कहते हैं 26वें सेगमेंट से एक कोनिकल मास गुजरता है, इसको हम लोग बोल देते हैं इंटेस्टाइनल सीका, ठीक है ना। तो पहला तो आया 26वें से एक कोनिकल मास एक्सटेंड करता है, उसको बोलते हैं इंटेस्टाइनल सीका। और 26वें सेगमेंट से ही बेटा क्या करते हैं, जो वेंट्रल लाइन होती है उसमें क्या हो जाती है, इनफोल्डिंग हो जाती है। मिड डॉर्सल, सॉरी वेंट्रल नहीं, मिड डॉर्सल लाइन में क्या हो जाती है, इनफोल्डिंग हो जाती है। तो इस इनफोल्डिंग से क्या हो जाएगा, सरफेस एरिया बढ़ जाएगा। इसको हम लोग बोलते हैं टिफ्लोसोल। क्या बोलते हैं, टिफ्लोसोल। तो टिफ्लोसोल कहाँ से स्टार्ट होगा बेटा, 26वें सेगमेंट से। फिर पूछा सर कहाँ तक जाएगा, तो कहोगे सर लास्ट तक जाएगा, लेकिन लास्ट के 23 से 25 सेगमेंट छोड़ देना। जैसे मान लो अगर अर्थवार्म में सेगमेंट है 123, तो टिफ्लोसोल कहाँ से स्टार्ट होगा, 26वें सेगमेंट से स्टार्ट होगा और कहाँ तक जाएगा, 100वें सेगमेंट तक जाएगा, लास्ट के 23 छोड़ दिया। ठीक है, चलो एक बार रिकॉल कर देते हैं। 1 से 3 जो NCERT में दिया बोल देते हैं, 1 से 3, 5 से 7, 8 से 9, 9 से 14, 14, उसके बाद 15 से लास्ट 26वां सेगमेंट। हाँ भाई, सीकम कोलॉन रेक्टम। टिफ्लोसोल का काम क्या होगा भाई, इनफोल्डिंग है तो सरफेस एरिया को बढ़ा देगा। तो ऐसे बेटा याद करोगे तो आपको याद हो जाएगा, नहीं तो याद होना मुश्किल हो जाता है। <clears throat> तो सेगमेंट याद, जैसे अब मैं आपको एक पीडीएफ आज प्रोवाइड कराऊंगा जिसमें ये सब पॉइंट लिखे रहेंगे अलग से। तो क्या याद करोगे, 1 से 3, 5 से 7, ऐसे करके याद करते जाओ। ठीक है सर, बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, ऐसा लग रहा है कुछ पढ़ा ही नहीं है। जब ऐसा लगे तो समझ लो ज़्यादा पढ़ा हुआ है, क्योंकि डर उसी को लगता है जिसने पढ़ाई की है। आगे बढ़े, बोलिए भाई आगे बढ़ जाए। Pheretima exhibit a closed type of blood vascular system. तो भाई आपको पता होगा इसमें ब्लड वैस्कुलर सिस्टम कैसा पाया जाता है, क्लोज टाइप का, consisting of blood vessel, capillaries and heart. Close होगा तो बेटा कंटिन्यूअस चलेगा। Due to close circulatory system blood is confined to the heart and blood vessel, यानी ये बेटा ब्लड बाहर नहीं निकलेगा, ब्लड वेसल और हार्ट में ही पड़ा रहेगा ब्लड। कॉन्ट्रेक्शन की blood circulating in one direction, contraction से ब्लड एक डायरेक्शन में बढ़ता रहेगा। वेसल्स स्मॉलर होंगी, वो गट नर्व और बॉडी को वाल को सप्लाई करती जाएंगी।
Blood glands are present on the 4, 5 and 6। बेटा ये 456 याद कर सकते हो, दो जगह आएगा अभी। तो fourth, fifth and six segment में बेटा ब्लड ग्लैंड पाई जाती हैं। अब इसका फायदा क्या है? ये बेटा they produce blood cells and haemoglobin which is dissolve in blood plasma. ये बड़ी अच्छी लाइन मिली हमें। तो चौथे, पांचवें और छठे सेगमेंट में बेटा ब्लड ग्लैंड पाई जाती है, और ये ब्लड ग्लैंड जो होती है ब्लड सेल को प्रोड्यूस करेगी, साथ ही साथ हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन यहाँ पे ब्लड प्लाज्मा में डिसॉल्व है। तो बताइए हमारा हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है? हमारा हीमोग्लोबिन ह्यूमंस में हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है? Haemoglobin in humans, haemoglobin in humans, yes, RBC के सरफेस पे पाया जाता है, अंदर है ना, तो यहां लिख लो ह्यूमन में, in humans haemoglobin is found at या ऑन आरबीसी सरफेस या सरफेस ऑफ आरबीसी। चलिए, ब्लड सेल फैगोसाइटिक होंगे, earthworm lack specialised breathing devices, क्योंकि मॉइस्ट क्यूटिकल के जरिए क्या करेंगे, रेस्पिरेशन कर लेंगे जनरल बॉडी सरफेस से। Respiratory exchange occur through moist body surface into their blood stream. तो यहाँ पे ब्लड में क्लोज वर्ड याद रखना, 4 5 6 याद होना पड़ेगा, और हीमोग्लोबिन बाउंड होता है ब्लड प्लाज्मा में। जरा यहाँ पे देखिए हार्ट की पोजीशन याद कर लेना, एक लेटरल हार्ट है और एक लेटरल इसोफेजियल हार्ट है, 7 9 12 13, हालांकि पहले पूछा जाता था अब नहीं, 7 9 12 13। Excretory organ occurs as segmentally arranged coiled tubules called nephridia. तो नेफ्रिडिया तो आपको याद ही होता है, इसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है। सिंगुलर होगा नेफ्रिडियम। तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है सेप्टल, दूसरा होता है इंटेगुमेंट्री और तीसरा होता है फेरेंजियल। सेप्टल मतलब क्या होगा, सेप्टा पे पाया जाएगा, यानी इंटर सेगमेंटल सेप्टा पे पाया जाएगा, और बेटा ये दोनों साइड पाया जाता है और ये इंटेस्टाइन में ओपन होता है। तो इंटेस्टाइन में ओपन होने का मतलब अंदर ओपन हो रहा है। इंटरॉन वर्ड होता है इंटेस्टाइन से रिलेटेड, इंटेरॉन वर्ड होता है बेटा इंटेस्टाइन से रिलेटेड।
इंटेरोनेफ्रिक भी बोल देते हैं कभी कभी, 15 से लेके लास्ट तक पाया जाएगा। इंटेगुमेंट्री मतलब इंटेगुमेंट मतलब होता है स्किन, तो स्किन पे पाया जाएगा, बॉडी लाइनिंग पे पाया जाएगा, और ये बार पाया जाता है 3 से लेके लास्ट तक, और ये बाहर निकलेगा, यानी एक्स एक्सटीरोनेफ्रिक होगा बाहर की तरफ। और फेरेंजियल है तो फेरिंग्स वाला रीजन यानी 4 से स्टार्ट होगा, तो 4 5 6 इस रीजन में बेटा फेरेंजियल नेफ्रिडिया पाया जाता है, और ये 3 पेयर्ड के टफ्ट होते हैं, गुच्छे होते हैं। तो जरा एक बात बताओ बेटा, अभी मैंने 4 5 6 पे आपको ब्लड ग्लैंड भी पढ़ाया था और 4 5 6 पे आपका फेरेंजियल नेफ्रिडिया भी पढ़ा दिया। तो भैया ये आपको याद होना चाहिए सेगमेंट के साथ। तो देखो कैसे याद कराते हैं। तो देखो आपने ये फेरिंग्स और ब्लड ग्लैंड और टफ्ट ऑफ फेरेंजियल नेफ्रिडिया, तो ब्लड ग्लैंड पे भी लिख लो 4 5 6, 4 5 6। इसके बाद बेटा इंटेगुमेंट्री नेफ्रिडिया देखो आपका 3 टू लास्ट जाएगा। तो याद करो इंटेगुमेंट में आता है 3 टी, और टी मतलब 3, और जाएगा कहां तक, लास्ट तक, ठीक है ना। यानी बॉडी इंटेगुमेंट मतलब स्किन होता है तो बॉडी वॉल पे पाएगा, बाहर फेंक देगा। और बेटा आपका जो सेप्टल होता है, सेप्टा, सेप्टा पे पाया जाएगा। और अगर ये इंटेस्टाइन में फेंक रहा है तो इंटेस्टाइन कहां शुरू होता था, 15, तो जहां से इंटेस्टाइन शुरू होगा वहां से सेप्टल नेफ्रिडिया शुरू होगा, यानी 15 टू लास्ट। तो ये चीजें लिंक्ड है भाई। तो जहां से इंटेस्टाइन शुरू होगा वहां से स्टार्ट होगा आपका सेप्टल नेफ्रिडिया। तो अगर डाइजेस्टिव की आपकी सारी लाइनिंग याद है तो इसकी भी आपको याद हो जाएगी। भाई नर्वस सिस्टम सिंपली टाइप का है, गैंग्लिया होंगे, आपको पता होगा इनके नर्व कार्ड कैसे होते हैं, वेंट्रल होते हैं, डबल होते हैं, सॉलिड होते हैं, क्योंकि ये आपका इन्वर्टिब्रेट होता है। तीसरे और चौथे सेगमेंट में एक बेटा क्या होगा, रिंग नुमा स्ट्रक्चर होगा, उसी से आपका बाइफर्केशन हो जाएगा, जो लेटरली बेटा कहाँ जाएगा, फेरिंग्स को ज्वाइन करके सेरेब्रल गैंग्लिया बनाएगा, नर्व रिंग की तरह। जैसे मैं बताऊं तो ये मैंने बनाया तीसरे चौथे में गैंग्लिया, ऐसे ज्वाइन किया और ऐसे ज्वाइन किया, ये नर्व रिंग बन गया। और यहाँ से बेटा आपका दो नर्व कार्ड वेंट्रली चलती चली गई, तो जो नर्व रिंग होगा सेरेब्रल गैंग्लिया में बनेगा, ठीक है ना। The cerebral ganglia along with other nerve in the ring integrate sensory input as well as command muscular response of the body. तो बोलो यहां तक की बातें क्लियर हो गई, आगे बढ़ जाएं।
इनमें आंखें नहीं होंगी लेकिन इनके पास सेंसिटिव फोटो रिसेप्टर्स पार्ट होंगे जो लाइट इंटेंसिटी को डिस्टिंग्विश यानी पहचान सकते हैं। यानी अर्थवार्म को अगर टार्च मारोगे तो भाग लेगा वहां से, हटना चाहेगा हीट को सब। The vibration in the ground उसको भी क्या करेगा, परसेप्ट कर सकता है। वार्म है स्पेशलाइज्ड कीमो रिसेप्टर यानी टेस्ट रिसेप्टर होता है which react to chemical stimuli. These sense organs are located on the anterior part of the worm. Earthworm कैसा होता है बेटा? बाइसेक्सुअल यानी हर्माफ्रोडाइट होता है। Testes and ovaries are present in the same individual. अब टेस्टिस की दो पेयर होता है बेटा, दसवें और ग्यारहवें सेंटर में होता है। There vasa deferentia run up to the eighteen segment. मैं ऐसे पढ़ रहा हूँ लेकिन अभी फिगर के जरिए अच्छे से दिखाता हूँ आपको। हाँ, एच एफ बी क्लियर हुआ इतना बार अठारहवें तक गया। अब बेटा वहां पे प्रोस्टेट ग्लैंड से प्रोस्टेटिक डक्ट आएगा, इधर से वासा डिफरेंशिया, दोनों खुल जाएंगे अठारहवें सेगमेंट में। और साथ ही साथ बेटा याद रखना कि अठारहवें सेगमेंट से पहले सत्रह और अठारहवें के बाद उन्नीस, इसमें इसको सपोर्ट करने वाली ग्लैंड होती हैं एसेसरी ग्लैंड। तो सत्रह और उन्नीसवें पेयर में पाई जाती हैं एसेसरी ग्लैंड, जो हेल्पफुल होती हैं आपका रिप्रोडक्शन के काम में। द कॉमन प्रोस्टेट ग्लैंड और आपका स्पर्मेटिक ग्लैंड खुलता है आपका वेंट्रोलेटरल साइड पे ऑफ एटीन सेगमेंट। स्पर्मेथ की पढ़ाई दिया था, छठवें से लेकर नौवें तक पाया जाएगा। हर सेगमेंट में एक में क्या होगा, एक स्पर्मेथ की पेयर पाया जाएगा। They receive and store spermatozoa during copulation. Spermatozoa मतलब स्पर्म को रिसीव करने वाली मटकी है, स्पर्मेथकी है। One pair of ovaries is attached at the intersegmental septum of बारह and तेरह। Ovarian funnel are present beneath the ovaries which continue into oviduct joined together. तो लैंग्वेज पढ़ोगे तो नहीं मजा आएगा, फिगर में भी दिखाते हैं। Oviduct joined together and open the ventral side as a single medium female genital pore on the fourteen segment. चलो फिगर देखते हैं। देखो टेस्टिस की पोजीशन होगी दसवें और ग्यारहवें में, ठीक है। ये तो रहा टेस्टिस और उसका सैक पड़ा। अब यहां से टेस्टिस से बेटा एक डक्ट निकली जिसका नाम था वासा डिफरेंशिया। तो ये देखो वासा डिफरेंशिया गया हुआ है, गया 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 गया। अब वासा डिफरेंशिया और यहां से प्रोस्टेट ग्लैंड, यानी वासा डिफरेंशिया का प्रोस्टेटिक डक्ट और यहां का जो स्पर्मेटिक डक्ट है वासा डिफरेंशिया का, ये देखो वेंट्रोलेटरल 18 सेगमेंट में खुल गया, ठीक है। यानी स्पर्म और उसका ग्लैंड का सेक्रेशन इस पोर के जरिए बाहर निकलेगा। चलिए बढ़िया है। और देखो 18 से पहले सत्रहवां और उन्नीसवां हो गया। ये देखिए एसेसरी ग्लैंड एक पेयर हर सेगमेंट में है।
तो क्या लगता है आपको कि फिगर पढ़ोगे कि लैंग्वेज पढ़ोगे? अब जरा देखो, अब देखो यहाँ से ये जो स्पर्म को स्टोर करने वाली मटकी क्या थी, स्पर्मेथिकी थी, छठे में, सातवें में, आठवें में, नौवें में, और हर सेगमेंट में एक एक पेयर पाया गया है। अब जरा ओवरी की बात करते हैं, तो जरा देखो ओवरी की पोजीशन ये है, तो देखो क्या लग रहा है, 12 और 13 के सेगमेंट के बीच में पाया जा रहा है, यानी इंटर सेगमेंट में पाया जा रहा है। अब ओवरी भैया पेयर में है, तो एक तरफ इसकी क्या होगी, कैच करने वाली फनल होगा, और एक तरफ इसको कैच करने वाली फनल होगी। लेकिन भाई दोनों की ओपनिंग एक है, तो जाहिर सी बात है दोनों फनल जाके 14वें सेगमेंट में जुड़ जाएँगे और mid ventral as a female genital pore खुल जाएँगे। तो opening of female genital pore क्या है बेटा, 14 सेगमेंट है, और मेल जेनिटल पोर है आपका 18 सेगमेंट, वेंट्रोलेटरल है। अब मुझे लगता है कि स्पर्म को मुझे इस मटकी में कैसे मैं पहुंचाऊँगा, 18वें में ओपनिंग है और ये मटकी यहाँ पे, क्या अर्थवर्म अपने बॉडी को ऐसे करता होगा? नहीं नहीं नहीं। क्या होता है, यहाँ पे दो अर्थवर्म आपस में म्यूचुअल एक्सचेंज करते हैं। क्या करते हैं? म्यूचुअल एक्सचेंज करते हैं। कैसे करते होंगे देखो, अब एक अर्थवर्म ऐसे है तो दूसरा अर्थवर्म अपना इसके जस्ट अपोजिट आएगा, सेम डायरेक्शन में नहीं रहेंगे, ऐसे ऐसे। एक अर्थवर्म ऐसे है तो दूसरा अर्थवर्म ऐसे आएगा। हाँ, इसको बोलते हैं जक्स्टा पोजिंग, यानी अपोजिट होगा। सपोज that अगर यहाँ पे स्पर्मेथिकल पोर है और यहाँ पे आपका 18 सेगमेंट का पोर है, तो देखो ये वाला 18 यहाँ पे स्पर्मेथिकल पे आ गया और ये वाला 18 यहाँ के स्पर्मेथिकल पे आ गया, और धीरे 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 मटकियों को भर दिया। बस यही काम करना है, ठीक है ना। तो जरा बताइए कि यहाँ पे जो फर्टिलाइजेशन होता है वो कैसा होता है बेटा आपका? जाओ भाई, जाने वाले को कौन रोक सकता है। देखिए, a mutual exchange of sperm occur between two worms during mating. One worm has to find another worm and they meet juxtaposing. ऐसे सेम डायरेक्शन में नहीं, जक्स्टापोजिंग। तो भाई एक का दूसरे को हो रहा है क्रॉस फर्टिलाइजेशन, यानी एक, एक का अठारहवें दूसरे के मटकी के सामने आएगा स्पर्मेथिकी का, और दूसरे का अठारहवां दूसरे के मटकी के सामने आएगा, दोनों की मटकी भर गई, यानी दोनों एक दूसरे को मटकी भरने का काम करते हैं। तो लिखा है one worm has to find another worm and they made juxtaposing opposite gonadal opening exchanging packet of sperm called spermatophore. और बेटा स्पर्म यहाँ पे in the form of packet, Laddu के नुमा जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं स्पर्मेटोफोर।
Mature sperm and egg cells and nutritive fluid are deposited in cocoons produced by the gland of clitellum. और ये आया था मेंस 2011 में, बहुत पुराना। अब जरा देखो क्या होता होगा। अगर इस फिगर को मैं बताऊं तो बेटा तुमको पता है कि जब दोनों अर्थवर्म आए होंगे तो इस मटकी में क्या भर दिए, स्पर्मेटोफोर लड्डुए भर दिए, ठीक है। अब देखो इसमें स्पर्म आके भर गया है, लेकिन आपका 14 सेगमेंट के पास यहां पे निकलता है एग, एग यहां निकल रहा है, स्पर्म यहां है। तो आपको पता होगा 14, 15, 16 सेगमेंट में क्या पाया जाता है, क्लाइटेलम। तो क्लाइटेलम ग्लैंडुलर होता था, यानी एक हार्ड कवरिंग की सेक्रीशन करता है जिसका नाम होता है बेटा ककून। और ककून जब धीरे से सूखता है तो यहां पे एक प्रेशर डालता होगा, जब प्रेशर डालता होगा तो उसका एग कहां पे आ जाता होगा, 14 सेगमेंट का ककून में आ जाता होगा। अब ककून धीरे धीरे स्लिप ऑफ होता है, बाहर निकलता है। जैसे ही 9वें पे जाएगा इस पे प्रेशर डालेगा, जैसे ही 8वें पे जाएगा इस पे प्रेशर डालेगा, ऐसे करते करते ककून में आपका स्पर्म भी आ गया और एग भी आ गया। तो फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, ककून के अंदर। एम्ब्रियो कहाँ बनते हैं, ककून के अंदर। डेवलपमेंट कहाँ होता है, ककून के अंदर। और ककून बनाता कौन है आपका, क्लाइटेलम, ठीक है ना। तो ये बातें रही यहाँ पे, खतरनाक है ना। तो है तो बाइसेक्सुअल, लेकिन सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं होता, क्रॉस होता है। Fertilization and development occur within the cocoon which are deposit in soil. Cocoon को डिपॉजिट कर दिया जाएगा। The ova and egg are fertilized by the sperm cell within the cocoon which then slip off the worm and is deposit in और ऑन द सॉइल। तो ओवा और स्पर्म बेटा ककून में आ गया है, अब वो अर्थवर्म के बॉडी से निकल जाएगा और डिपॉजिट हो जाएगा सॉइल में। The cocoon hold the worm embryo. After about 3 week each cocoon produces 2 to 20 baby worms. ये लाइन इंपॉर्टेंट है। कहते हैं कि वर्म के एम्ब्रियो ककून के अंदर हैं और 3 वीक के बाद, 3 सप्ताह के बाद हर ककून से कितने निकलेंगे बेटा, 2 से लेके 20 तक बेबी वर्म निकल सकते हैं। एवरेज कितना निकल सकता है, 4। एवरेज ऑफ 4 होता है, लेकिन 2 से लेके 20 तक रेंज है। मतलब किसी ककून में 2 हो सकता है, किसी में 10 हो सकता है, किसी में 15 हो सकता है, ऐसे। तो भाई बेबी बोल रहे हो, लार्वा नहीं बोल रहे हो, इसका मतलब ये क्या है, डायरेक्ट डेवलपमेंट है, कोई भी लार्वा नहीं बनता है। और ये क्वेश्चन आपका आ चुका है जिसको हम लोगों ने डिस्कस किया था एनिमल किंगडम में। Development of earthworm is direct, that is there is no larva is formed.
तो बेटा ये रहा आपका अर्थवर्म। अब बेटा एक बार मैं शुरू से देखो सेगमेंट बोल देता हूँ, ध्यान से सुन लीजिए, एक, एक लाइन में बोल देता हूँ, पाँच मिनट लगेगा। तो डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं तो ओपनिंग पहले सेगमेंट में होता है पेरिस्टोमियम कहलाता है, उस पर एक फावड़े नुमा स्ट्रक्चर होता है, उसका नाम होता है प्रोस्टोमियम, जो सेंसरी नेचर का होता है और क्रैक वगैरह को खोलने का काम करता है। सेगमेंट एक से तीन होता है बक्कल कैविटी, चार से पाँच छः तक चलेगा बेटा आपका फेरिंग्स, और उसके बाद फाइव टू सेवन में ही आपका इसोफेगस आ जाएगा। एट टू नाइन होता है मस्कुलर गिजर्ड होता है, जो सॉइल और फूड पार्टिकल को ग्राइंड करने का काम करता है, ठीक है। उसके बाद नाइन टू फोर्टीन पाया जाता है बेटा आपका स्टमक। स्टमक में बेटा कैल्सीफेरस ग्लैंड होता है, जो ह्यूमिक एसिड को क्या करता है, न्यूट्रलाइज करता है। फिफ्टीन टू लास्ट होता है बेटा आपका इंटेस्टाइन, याद रखना चाहिए। छब्बीसवां सेगमेंट इंपॉर्टेंट होता है, छब्बीसवां सेगमेंट से बेटा कोनिकल मास निकलते हैं जिसको बोलते हैं इंटेस्टाइनल सीका, और छब्बीसवें सेगमेंट के ही मीडियल डॉर्सल लाइन पे बेटा इनफोल्डिंग होती है, टिफ्लोसोल कहलाता है, जो एब्जॉर्प्शन सरफेस एरिया को बढ़ा देता है। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है बेटा, ब्लड वेसल, हार्ट और, आ, इसके जरिए ब्लड बहेगा, कन्फाइंड होगा उसी के अंदर। साथ ही साथ बेटा एक पॉइंट याद रखना, यहाँ पे ब्लड ग्लैंड की पोजीशन चार पाँच छः में होती है, जो ब्लड सेल और हीमोग्लोबिन को बनाता है, और इसका हीमोग्लोबिन बेटा आपका प्लाज्मा में डिसॉल्व होता है। ब्लड सेल का नेचर फैगोसिटिक भी हो सकता है। रेस्पिरेशन बेटा मॉइस्ट क्यूटिकल के जरिए होगा, कोई अलग से रेस्पिरेटरी सिस्टम की जरूरत नहीं होगी। एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करते हैं तो नेफ्रिडिया के जरिए होता है, सिंगुलर होता है नेफ्रिडियम। तीन प्रकार का नेफ्रिडिया पाया जाता है, septal nephridia, integumentary nephridia and pharyngeal nephridia. Septal nephridia है तो सेप्टा पे पाया जाएगा और इंटेस्टाइन में खुलता है। इसका मतलब अगर इंटेस्टाइन में खुल रहा है तो जहां से आएगा इंटेस्टाइन वहीं से पाया जाएगा। इंटेस्टाइन की शुरुआत हुई थी पंद्रह से लेके लास्ट तक, तो सेप्टल नेफ्रिडिया भी पाया जाएगा पंद्रह से लेके लास्ट तक। इंटेगुमेंट्री नेफ्रिडिया के बोलने का मतलब इंटेगुमेंट मतलब स्किन यानी बॉडी वॉल पे पाया जाएगा, बाहर की तरफ खुलेगा सरफेस पे। अब बॉडी वॉल है और इंटेगुमेंट में टी आया है तो तीन से लेके जाएगा लास्ट तक, थ्री टू लास्ट। फेरेंजियल है तो फा से फेरिंग फा से फोर यानी फोर फाइव सिक्स, यानी फोर फाइव सिक्स की पोजीशन हमें याद होनी चाहिए, क्योंकि फोर फाइव सिक्स में बेटा आपका ब्लड ग्लैंड भी पाया जाता है और three paired tuft of pharyngeal nephridia भी पाए जाते हैं फोर फाइव सिक्स में। इसके बाद अगर हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करते हैं तो पहले मेल की बात करते हैं, तो दस और ग्यारह में बेटा टेस्टिस पाया जाता है, वहां से डक्ट निकलता है वासा डिफरेंशिया, कहाँ तक पहुंचता है अठारहवें सेगमेंट पे, वहां पे होता है प्रोस्टेट ग्लैंड, उसका डक्ट निकलता है प्रोस्टेटिक डक्ट। सब खुलते हैं ventrolateral as a male genital pore अठारहवें सेगमेंट पे। अठारहवें से पहले आता है सत्रहवां, उसके बाद आता है उन्नीसवां। यहाँ पे ये हर सेगमेंट में एक एक पेयर एसेसरी ग्लैंड पाया जाता है। फीमेल जेनाइटल पोर की बात करते हैं तो वो फोर्टीन सेगमेंट में मिड वेंट्रल पाई जाती हैं, और ओवरी की बात करते हैं तो बारहवें तेरहवें की इंटर सेगमेंट सेप्टा में पाया जाता है।
फनल जो निकलेगा वो मिड वेंट्रल जोन के 14 में खुल जाएगा। स्पर्मेथकी पाया जाता है आपका छठवें, सातवें, आठवें, नौवें सेगमेंट में। अब अगर देखा जाए भैया तो ये दोनों वर्म का पोजीशन बड़ा दूर दूर है। वर्म का पोजीशन में जो मेल पोर और फीमेल पोर और स्पर्मेथिक बहुत दूर दूर हैं, तो ऐसा लग रहा है कि इनमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन के चांसेस रेयर हैं। तो इसके बाद क्या होगा इसमें बेटा, जस्ट अपोजिंग दो अर्थवर्म एक पास आएंगे, एक का अठारहवें दूसरे के मटकी के सामने आ जाएगा, मतलब स्पर्मेथिकी के सामने, दूसरे का अठारहवां दूसरे के मटकी के सामने आ जाएगा। धीरे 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 दोनों एक दूसरे के मटकी को भर देंगे। कैसा हो गया, जक्स्टा पोजिंग और क्रॉस फर्टिलाइजेशन, दोनों एक दूसरे को म्यूचुअल एक्सचेंज बोला जाता है। मतलब ऐसा नहीं कि एक का स्पर्म है यानी एक मेल और एक फीमेल की तरह बिहेव कर रहा है, नहीं ना ना, यहाँ पे म्यूचुअल एक्सचेंज हो रहा है। अब इसके बाद आपको पता क्लाइटेलम की पोजीशन होती थी 14, 15, 16। क्लाइटेलम ग्लैंडुलर टिश्यू होता था, जिस कारण से क्लाइटेलम बनाता है एक कवरिंग जिसका नाम होता है ककून, और थोड़ा सा हार्ड होगा तो क्या करेगा, 14 सेगमेंट को दबाएगा तो वहां से एग आ जाएगा ककून के अंदर। अब धीरे धीरे क्लाइटेलम आगे बढ़ेगा तो स्पर्मेथकी को दबाएगा तो वहां से स्पर्मेटोफोर या स्पर्म आ जाएगा ककून के अंदर, और ये अर्थवर्म के बॉडी से स्लिप अप होके सॉइल में डिपॉजिट हो जाएगा। फर्टिलाइजेशन क्या होगा, अर्थवर्म के ककून के अंदर होगा, और जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होगा वो ककून के अंदर होगा। जो हर ककून में बेटा 3 वीक के बाद 2 से लेके 20 बेबी वर्म डेवलप होते हैं, एवरेज आता है 4 का, और डेवलपमेंट हो गया डायरेक्ट, कोई लार्वा स्टेज नहीं पाई जाती है। ठीक है, बाकी बेटा आपका कॉकरोच थोड़ा सा बचा हुआ है और फ्रॉग तो कल कर लेंगे। तो इसी बात पे लाइक मारिए, थैंक यू सो मच। आशा करते हैं आपको फिगर के जरिए याद रहेगा, नहीं तो आप याद करते रहिए, नहीं याद होगा। फिगर के जरिए करोगे, एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो याद हो जाएगा, ठीक है ना। चलो भाई बाय, गुड नाइट। गुड नाइट कहाँ यार, रात थोड़ी ना है, हमें तो रात का याद आ रहा है। <clears throat> अभी तो हम सोए ही नहीं हैं, तभी हमें गुड नाइट याद आ रही थी। चलो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं कल 7:30 बजे, और ध्यान रखना आज इसका रैपिड फायर है 6:30 बजे।